Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. हम लोग लास्ट क्लास में जब हम बात कर रहे थे तो interconnection of two port network के बारे में बात कर रहे थे। क्या बात कर रहे थे? Interconnection of two port network. ठीक है, अब एक क्वेश्चन लेता हूं मैं, क्वेश्चन लेता हूं बोलो। तो आज का पहला क्वेश्चन आज अपन डिस्कशन करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, आज का first question, find transmission parameter, find question, find transmission parameter for a given below figure, find transmission parameter for a given below figure. तो एक फिगर ले लेता हूं मैं, ये ले लिया, वन ओम, आपको सॉल्व नहीं करना, मैं सॉल्व कर रहा हूं, आपको सिर्फ देखना है। One ohm, two ohm, three ohm, ये आपके पास है। Find transmission parameter for a given below figure. तो आपको देखा गया तो T network is very simple. जब भी उनको जेड पैरामीटर पूछना होता है, वाई पैरामीटर पूछना होता है, थोड़ा फिगर अच्छा सिलेक्ट करते, लेकिन अगर उनको एबीसीडी पैरामीटर या एच पैरामीटर पूछना होता तो यकीन मानिए बड़ा इजी फिगर सिलेक्ट कर लेते बहुत बार। कि एबीसीडी पैरामीटर पूछना है तो फिर फिगर के लिए प्लान नहीं करते, क्योंकि वो एबीसीडी पैरामीटर पूछ रहे हैं, इसका मतलब वो मानते हैं कि एबीसीडी पैरामीटर अपने आप में अच्छा होता है, और एबीसीडी पैरामीटर अगर अपने आप में अच्छा होता है तो फिर, फिर एक सिंपल सा फिगर सिलेक्ट कर लेते हैं। अब जैसे मैं बोला फाइंड ट्रांसमिशन पैरामीटर, तो मेरे को पता है कि resistive network is the basic resistive network, yes, तो आप बोलोगे यस बेसिक रेजिस्टिव नेटवर्क है। तो मैं बोलूंगा इस फिगर के बारे में हम क्या जानते हैं। सबसे पहले तो हमको क्या पता है कि हम क्या कर लेते हैं, टर्मिनल वोल्टेज और टर्मिनल करंट ड्रॉ कर लेते हैं। हमको नीड नहीं है कि कोई we one we to लिख के दे आपके पास, बाहर जाओ we to लिखो, आई टू करंट फ्लो करा दो, वी वन लिखो, I one current flow करा दो, ये आप जानते हो, ऐसा आपको करना चाहिए। फिर अगर मैं बोलूँ कि ये फिगर के बारे में अगर मैं बात करूँ कि ये रेसिप्रोकल नेटवर्क है, तो all resistive network are reciprocal network, तो ये आर एन नेटवर्क है बोला तो यस आर एन नेटवर्क है। अगर मैं बोलूँ कि ये क्या है, सिमेट्रिकल नेटवर्क है, नहीं सिमेट्रिकल नेटवर्क नहीं है, इसलिए इसको एसिमेट्रिकल नेटवर्क बोलेंगे, यस इसको एसिमेट्रिकल नेटवर्क बोलेंगे, क्योंकि ये वन ओम है वो थ्री ओम है, तो सिमेट्रिकल नेटवर्क नहीं है। अब ट्रांसमिशन पैरामीटर मैं फाइंड आउट कर रहा हूँ तो मेरे को पता है रेसिप्रोकल नेटवर्क की प्रॉपर्टी होती है कि इसका determinant of transmission parameter will be one, तो वन आएगा और A not equal to D आएगा, तो ए और डी सेम नहीं आएंगे, लेकिन ट्रांसमिशन पैरामीटर जो होगा उसका डिटर्मिनेंट वन आएगा। ये पहले से अपने को पता होना चाहिए, ये थॉट होना चाहिए, नॉर्मली ये थॉट नहीं रहता है, ठीक है। अब अगर मैं बोलूँ कि इसका जेड पैरामीटर क्या होगा, तो इंपिडेंस पैरामीटर सभी को पता है कि थ्री टू टू और फाइव होगा, ये सभी को पता है। जब आप बोलते हो ना कि इसका जेड मैट्रिक्स क्या है, तो बिना सोचे, बिना सोचे इसका जब आप जेड मैट्रिक्स बोलते हो तो मेरे को लगता है आप भी नहीं सोचते होंगे थ्री टू टू फाइव बोलने के लिए। और अगर आपको इंपिडेंस मैट्रिक्स पता है तो इक्वेशन भी पता है। ये जो इक्वेशन आप बोलते हो three I one plus two I two, equation number one, और V two equal to two I one plus five I two, ये आपके पास जेड पैरामीटर लिख दिया, उसकी इक्वेशन लिख दिया। या आप इनपुट केवीएल लगाओगे तो पहला इक्वेशन आएगा, आउटपुट केवीएल लगाओगे तो दूसरा इक्वेशन आएगा। इससे आसान नेटवर्क पूरे नेटवर्क थ्योरी का कोई भी फिगर नहीं है, सबसे सिंपलेस्ट फिगर है, क्योंकि लोगों को केवीएल पसंद होता है और इससे आसान केवीएल कुछ होता नहीं। तो अगर मैं बोलूँ इनपुट में केवीएल लगाओ पहला इक्वेशन, आउटपुट में केवीएल लगाओ दूसरा इक्वेशन। एक्चुअली टी नेटवर्क के जो दो केवीएल इक्वेशन है वही तो जेड पैरामीटर इक्वेशन है, तो थ्री टू टू फाइव, ओके ठीक है। अब अगर मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है इतना तो आपको भी पता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब अगर मेरे को एबीसीडी पैरामीटर फाइंड आउट करना है तो, अ, जैसे इन जनरल लोगों का थॉट रहता है वैसी बात करते हैं अपन। एबीसीडी पैरामीटर क्या होता है, V one equal to A V two minus B I two और I one equal to, uh, C V two minus D I two, ये आपके पास है। ये मैं क्या करूंगा, जैसे इन जनरल लोगों को करना चाहिए उसी स्टाइल से सॉल्व करता कि एक ए फाइंड आउट करने जा रहा हूं, तो ए जो होता है वो V one upon V two होता है when I two equal to zero. ये, ये पहला पैरामीटर सॉल्व करने जा रहे हैं ए को। जैसे मैं I two equal to zero put करूंगा, पता है वी वन इक्वल टू कितना आएगा, V one equal to three I one आएगा और V two equal to two I one आया और आई टू तो जीरो है, तो V one upon V two देखो एक ही स्टेप में सॉल्व हो गया, ए की वैल्यू और ए की वैल्यू थ्री बाई टू है, सॉल्व हो गया यार, ए सॉल्व हो गया। कभी कभी तो सिर्फ ए पूछते या बी पूछते, कोई एक पैरामीटर पूछते, कोई अगर एक पैरामीटर पूछता तब तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। बी की वैल्यू कितना होगा तो minus V one upon I two one V two equal to zero, V two equal to zero. ये जैसे मैं we to की वैल्यू जीरो पुट कर रहा हूँ तो देखो जीरो जैसे पुट किया we to की value is the two I one plus five I two, और ऊपर वाला इक्वेशन कितना है V one equal to three I one plus two I two. इसका मतलब मेरे को V one upon I two find out करना है, V one upon I two तो थ्री है और I one की वैल्यू कितना है minus five by two I two, minus five by two I two plus two I two. तो अगर मैं बोल रहा हूँ कि देखो माइनस फिफ्टीन है और ये फोर है, तो माइनस फिफ्टीन और four minus eleven by two आ गया, एक बार चेक करना। और अगर मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को minus V one upon I two की वैल्यू चाहिए तो इसको बोलते हैं बी की वैल्यू, और इलेवन बाई टू ओम बिल्कुल ओम लिख सकते हो क्योंकि इंपिडेंस है। माइनस कई बार माइनस के कारण मिस्टेक हो जाता है, लेकिन मिस्टेक ना करे। सी की value I one by V two है, I one by V two है one I two equal to zero. जब आप आई टू जीरो पुट किए थे तो पहला इक्वेशन था, आया था। पहला इक्वेशन में क्या क्या था पता है, V one equal to three I one और V two equal to two I one. उसमें से आपके काम का इक्वेशन ये है, क्योंकि आपको I one upon V two निकालना, तो I one upon V two की value, I one upon V two की value one by two ohm inverse है, क्योंकि एडमिटेंस है, तो सी आ गया भाई, सी आ गया। फोर्थ पैरामीटर की बात करते हैं कि डी की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है तो minus I one upon I two होगा minus I one upon I two one V two equal to zero. इसका भी कोई यूनिट नहीं होगा। ये we to अभी जीरो पुट किए थे, जब we to zero put किए थे तो इक्वेशन क्या था पता है, zero equal to two I one plus five I two. जब मैं बोला कि देखो ये minus two I one equal to five I two है, तो आपको चाहिए minus I one by I two, तो minus I one by I two का वैल्यू था फाइव बाई टू, ये निकालिए डी। अगर मैं बोलूँ कि ट्रांसमिशन पैरामीटर की वैल्यू क्या होगी तो ए बी सी डी। अगर ए की वैल्यू बोलूँ तो मैं थ्री बाई टू, बी की वैल्यू अगर मैं बोल रहा हूँ कि बी की वैल्यू कितना है इलेवन बाई टू, सी की वैल्यू कितना है तो वन बाई टू, और डी की वैल्यू कितना है तो फाइव बाई टू। आपके माइंड में ये ना है कि ये माइनस इसके अंदर नहीं हो सकता, हो सकता है, नहीं आया यहाँ पे, यहाँ पे नहीं आया, यहाँ पे हम सॉल्व किए तो कोई भी पैरामीटर माइनस हो सकता है। इसको देखने से आपके पास कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये ए इक्वल टू डी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। ए इक्वल टू डी मतलब एसिमेट्रिकल नेटवर्क है, हम तो जानते थे। जो सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक ट्रांसमिशन पैरामीटर का कि कोई भी डिटर्मिनेंट कभी चेक नहीं करता। जबकि इसका डिटर्मिनेंट चेक करें तो देखो फिफ्टीन बाई फोर आया determinant, fifteen by four minus minus eleven by four, तो फोर बाई फोर आ गया। इसका मतलब है कि आप श्योर हो कि आपका ये एक रेसिप्रोकल नेटवर्क था जो आपको पता था, आप सही सॉल्व किए, पूरे पैरामीटर सही है। तो ये मैं इसमें थ्री स्टार इसलिए डाला क्योंकि जब कोई पूछता है कि ये फाइंड आउट करो, अगर इस क्वेश्चन में कोई मेरे से बोलता है कि ट्रांसमिशन पैरामीटर फाइंड आउट करो, तो मैं चारों ऑप्शन में पहले डिटर्मिनेंट चेक करता, मेरे को पता बाकी लोग चेक नहीं करेंगे, और इवन आईआईटी के प्रोफेसर भी चेक नहीं करते हैं, वो एक आंसर सही होता है, बाकी तीन गलत होते हैं, बाकी तीन गलत में वो प्लान नहीं करते मैक्सिमम टाइम, मतलब मेरे को तो कभी सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी आज तक कोई भी एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन है तो, तो वो लोग प्लान नहीं करते क्योंकि वो भी मिस करते हैं। जब वो भी मिस कर देते तो फिर हम उसका एडवांटेज ले लेंगे कि एक ऑप्शन उनका सही होगा, बाकी तीन गलत होंगे, और बाकी जो तीन गलत होंगे उसमें उनके प्लान भी नहीं होगा कि डिटर्मिनेंट कोई चेक कर सकता है, ऐसा नहीं सोचते। अगर सोचते तो कभी ना कभी कोई ना कोई प्रोफेसर तो यूज करता, लेकिन मैं कभी नहीं देखा कि कोई यूज किया, बताऊंगा अभी आपको। तो देखो आपके पास तो मैं पहले ऑप्शन चेक करता, हाँ, लेकिन कल कोई बोलिए कि सिर्फ डी निकालो तब तो, तो, तब तो कुछ कर नहीं सकते, तब तो सॉल्व करना पड़ेगा। तो कोई एक पैरामीटर पूछ रहा है तब तो एडवांटेज चला गया अपने पास से, लेकिन कोई चारों पैरामीटर पूछ रहा है तब एडवांटेज अपने पास मेंटेन है कि अपन एडवांटेज ले सकते हैं। कोई एक पैरामीटर पूछ रहा है कोई एडवांटेज नहीं है, कोई भी एडवांटेज नहीं है, ठीक है। तो जस्ट नोट करेंगे आप, इसको बोलते हैं आपके पास डेफिनेशन, कंडीशन को प्रॉपर फॉर्म में लिखना, समझना। अब देखो आपके पास अगर इस फिगर के बारे में बात कर रहा हूँ, ये फिगर है, ये फिगर है। मेरे सोचने का तरीका बहुत बार ऐसा होता है कि देखो आपके पास ये फिगर है और अगर मैं इसको बोलूँ तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूँ। आपके कॉपी में फिर से इस फिगर को ड्रॉ करो और बोलो कि नेटवर्क ए है, ये नेटवर्क ए है और ये नेटवर्क बी है, और इसको बोलते हैं कैस्केड या कास्केड कनेक्शन, नेटवर्क ए और नेटवर्क बी। एक नेटवर्क है उसके बाद नेटवर्क बी है। इस वाले को अपन जेड वन लिखते हैं, आपको अगर याद होगा तो इस वाले को जेड टू लिखते हैं, ठीक है। अगर मैं बोलूं आपको कि ये जो नेटवर्क ए है इसका अगर ट्रांसमिशन पैरामीटर लिखना है इस लेफ्ट साइड का, पता आंसर कितना होता है, one plus Z two by Z one.
Z two, one by Z one और वन, ये आपके पास था। इस जगह की अगर मैं बात करूं तो पता है आपके पास जेड टू की वैल्यू थ्री है और जेड वन की वैल्यू नहीं है यहाँ पे, इसका मतलब जेड वन इन्फानाइट है। ट्रांसमिशन पैरामीटर यही है। अगर मैं यहाँ पे आंसर लिख रहा हूँ कि टी ए कितना होगा तो one plus Z two by Z one, Z two की वैल्यू टू है, जेड वन की, जेड टू की वैल्यू वन है, जेड वन की वैल्यू टू है, तो one by two, one plus one by two, तो one plus one by two, और जेड टू की वैल्यू जो है वो one, one by Z one की वैल्यू वन बाई टू और ये लास्ट वैल्यू वन है। ये यहाँ पे जेड वन के लिए इन्फानाइट है, इसलिए ट्रांसमिशन पैरामीटर जो होगा बी का, जेड वन इन्फानाइट इसलिए वन आ गया, जेड टू की वैल्यू कितना है थ्री आ गया, वन बाई जेड वन जो आ गया, वन बाई इन्फानाइट जीरो होता है और ये वन है, वन थ्री जीरो वन है। अगर मैं इसकी इंडिविजुअल बात करूं कि देखो, फिर बड़ा स्मार्टली आपको हैंडल करते आना चाहिए। ये रिस्की है क्योंकि अगर आप गलत तरीके से कंपेयर कर दिए तो फिर आपका गलत हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आपको कभी गलत होगा। तो three by two one, one by two और वन। अब आपको कॉन्फिडेंस वाली बात है कि आपको कितना क्लियर है। देखो अगर ये ए नेटवर्क है, ये ए नेटवर्क है जिसका ट्रांसमिशन पैरामीटर ये है, और इस ए नेटवर्क में अगर मैं इसका डिटर्मिनेंट निकाल रहा हूँ इस ए नेटवर्क का, तो रेसिप्रोकल तो होना ही चाहिए क्योंकि रजिस्टिव नेटवर्क रेसिप्रोकल होता है। तो three by two minus one by two, तो देखो वन आ गया। तो सही बात है कि ये सही सॉल्व किया। A equal to not equal to D है तो A not equal to D है आपके पास, तो सिमेट्रिकल नहीं है भाई, ये जो नेटवर्क ए सिमेट्रिकल नहीं है। इस नेटवर्क बी के बारे में बात करते हैं, इसका देखो determinant of, determinant of this transmission parameter is one, तो सही बात है रेसिप्रोकल नेटवर्क है। और एक सिंगल एलिमेंट क्या होता है, सिंगल एलिमेंट सिमेट्रिकल होता है, ए इक्वल टू डी आ रहा होगा, देखो ए इक्वल टू डी आ रहा है, इसका मतलब ये सिमेट्रिकल नेटवर्क है। सिंगल सीरीज एलिमेंट सिमेट्रिकल होता है और ये ये रेसिप्रोकल नेटवर्क तो होता ही है। तो बड़े अच्छे से देखना चाहिए। अब ये कैस्केड में कनेक्टेड है तो हमको ये पता है कि ओवरऑल ट्रांसमिशन जो पैरामीटर होगा टू क्रॉस टू का, वो होगा दोनों का प्रोडक्ट। अगर मैं टी ए की बात करूं तो वो है थ्री बाई टू, वो है वन, वो है वन बाई टू और वो है वन। अगर मैं टी बी की बात करूं तो टी बी की बात है one three zero and one, two cross two और ये two cross two, this one. तो ट्रांसमिशन पैरामीटर जो टू क्रॉस टू का आपके पास है, अगर मैं मल्टीप्लाई करना चाहता हूं फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को, पहले इसको देख लो फिर उसका मल्टीप्लाई करता हूं, पहले आराम से इसको देख लो, यहां फोकस करो इतनी जगह पे। ये तरीका नॉर्मली मैं ये मैं अपने लिए बना के रखा हूं कि मेरे को तो मतलब हवा में सॉल्व करना है, मतलब कोई क्वेश्चन देखे और सट से सॉल्व करना है। तो आप, आपकी चॉइस है कि आपको कैसे करना है, क्योंकि मेरे को पता है मेरे को डाउट वाउट नहीं है, मेरे को इसमें डाउट वाउट नहीं आता, मेरे माइंड में इमेजेस क्लियर होती है, ये जेड वन ये जेड टू ये कभी जाएगा नहीं में से, ये इधर उधर नहीं होगा, ये जेड टू जेड वन नहीं बनेगा, ये one by Z one Z two नहीं बनेगा, ये Z one by Z two नहीं बनेगा, एकदम इमेजेस फिक्स है। तो डाउट जीरो रहेगा तब तो ये मजेदार है, लेकिन अगर ये डाउट हो गया तो बड़ा रिस्की हो जाएगा, पता चला यही नहीं समझ आ रहा कि कौन जेड वन कौन जेड टू। तो ये आपके पास देखो पहला नेटवर्क था, इसका ट्रांसमिशन पैरामीटर लिखा, मेरे को पता है रेसिप्रोकल नेटवर्क है और ये वन टू है, तो सिमेट्रिकल तो कोई बना नहीं सकता इसको, सिमेट्रिकल कोई कैसे बना देगा, तो मेरे को पता था A not equal to D है। फिर सिंगल सीरीज एलिमेंट था, इसके साथ कैस्केड में कनेक्टेड है, सिंगल सीरीज जो एलिमेंट होता है वो सिमेट्रिकल भी होता है रेसिप्रोकल भी होता है, बिल्कुल आ गया। फिर मैं अब दोनों को मल्टीप्लाई करने वाला हूं, तो ये बड़े अच्छे से समझना है। इस वाले नेटवर्क का जेड वन इन्फानाइट और जेड टू थ्री ओम है, तो देखो लिखा हूं ये फॉर्मूला, दिस द रिजल्ट, ये रिजल्ट बेस की बात किया, लेकिन रिस्की है बोला।
अब देखो first row first column multiply करूँगा तो three by two into one होगा आपके पास, तो थ्री बाई टू। कैसे सोचना है बोला, मैट्रिक्स है आपके पास, first row first column three by two into one plus middle में प्लस वन इंटू जीरो तो जीरो हो गया, थ्री बाई टू इंटू वन तो थ्री बाई टू हो गया। इसको बोलते हैं फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। दो मल्टीप्लिकेशन और एक एडिशन, तीन कैलकुलेशन हुए, उसके बाद ये एक आंसर आया। तीन कैलकुलेशन, दो मल्टीप्लिकेशन एक addition, first row second column, again तीन कैलकुलेशन होंगे फिर एक आंसर लिखूँगा मैं। First row second column three by two into three nine by two plus one तो इलेवन बाई टू आया। तीन कैलकुलेशन, दो मल्टीप्लिकेशन एक एडिशन, तब बोलते हैं आप इलेवन बाई टू। मजाक में नहीं आया इलेवन बाई टू कि हवा में आ गया हो, दो मल्टीप्लिकेशन एक एडिशन के बाद आया। Second row first column one by two into one plus one into zero, इसलिए वन बाई टू आया, इसलिए वन बाई टू आया। फिर second row second column one by two into three तो three by two plus one into one तो वन, तो three by two plus one तो कितना आ गया, three by two into one तो फाइव बाई टू, ये आपके पास आ गया। Fifteen by four minus eleven by four one by one, ये आंसर। मेरे को क्यों अच्छा लगता है, तरीका क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि मेरे को बड़ा मजा आता है मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में। क्यों, मेरा पहले वीक था, मैट्रिक्स वगैरह जो चीज़ें थी मेरी स्ट्रॉन्ग नहीं थी, तो मैं बहुत मेहनत किया, बहुत प्रैक्टिस किया, इतना प्रैक्टिस किया कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, मैट्रिक्स का नाम सुन के ही मेरे अंदर से आवाज़ आती कि आ, अच्छा टाइम चालू हो गया, अच्छा टाइम। तो आपको बनाना पड़ता है। पहले मेरे को मज़ा नहीं आता था, पहले मेरे को ये सब टफ लगता था, गुड कैलकुलेशन टफ लगता था, तो अब मेरे को अंदर से आवाज़ आती कि चलो अच्छा टाइम आ गया, मैट्रिक्स आ गया करके। अब आपको देखना है बोला, अगर आपको अगर आपको मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में मज़ा नहीं आता तो बड़ा आपको ये लगेगा, ये कई बार लोगों को प्रॉब्लम आ जाता है, कई बार लोगों को समझ नहीं आता कि मल्टीप्लिकेशन और एडिशन मिला के कैसे रिजल्ट आते हैं। और जबकि सबसे आसान टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन सबसे आसान टू क्रॉस टू का है, और ना इससे कम ना इससे ज़्यादा की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आप Two Port Network पढ़ रहे हो। Two Port Network में टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन होगा, ना इससे ज़्यादा ना इससे कम, तो बड़ा परफेक्ट है एकदम, ठीक है। अब देखते जाइए ध्यान से, वन टू थ्री था आपके पास। एक और मस्त चीज़ बताता हूँ, क्या मस्त चीज़ बताता हूँ, ये वन है, ये टू है। आप एक चीज़ ध्यान से देख सकते हो, बोला ये वन टू और ये थ्री है। अगर मैं किसी को बोलूँ कि कुछ करे क्या अपन, वन टू और ये थ्री है, ठीक है, कुछ इसमें परफॉर्म करे क्या, तो आप बोल सकते हो हाँ सर करते हैं सर, कुछ परफॉर्म करते हैं इसमें। और क्या परफॉर्म करते हैं, तो मैं क्या करना चाहूँगा, मैं क्या करना चाहूँगा, मैं क्या करता हूँ, तीन एलिमेंट्स है आपके पास, मैं इसको थ्री पार्ट में डिवाइड कर लिया, थ्री पार्ट में डिवाइड कर लिया, ये ये थ्री पार्ट में डिवाइड कर लेता हूँ, चलो कर लूँ, ठीक है। मैं बोलूँगा चलो यार बताओ जेड टू कितना है, तो आप बोलोगे एक वन है, डाउट की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ यार। जेड वन कितना है तो आप बोलोगे इन्फानाइट, और आपको डाउट है तो फिर आपके काम का नहीं है। मैं बोलूँगा कि देखो ये टू है, इसमें बोलूँगा जेड वन की वैल्यू कितना है तो आप बोलोगे टू है। मैं बोलूँगा शंट एलिमेंट है भाई, इसके बाजू वाला जेड टू होता है तो जेड टू कितना है तो आप बोलोगे जीरो। अगर आप इसको सोच रहे हो कि इन्फानाइट, इसका मतलब आपको नहीं आता।
फिर ये थ्री ओम है तो मैं बोलूँगा देखो जेड टू की वैल्यू थ्री है, फिर मैं बोलूँगा जेड वन कितना है तो जेड वन इन्फानाइट। अब मेरे को जनरलाइज फॉर्म में ट्रांसमिशन पैरामीटर पता है, जनरलाइज फॉर्म में one plus Z two by Z one, Z two one by Z one और लास्ट नंबर वन होता है। मैं बोलूँगा देखो ये फर्स्ट है वन, ये मिडिल वाला टू और ये थ्री है। फिर बोलूँगा चलो ठीक है कोई बात नहीं, बड़े प्यार से लिखते हैं, टी ए की वैल्यू लिख लेते हैं, one plus Z two by Z one, Z one infinite है तो वन आ गया, जेड टू की वैल्यू वन है तो वन आ गया, one by Z one zero आ गया और ये वन आ गया। देखो वन वन जीरो वन आ गया भाई टी है। चलो टी बी की बात करते हैं, टी बी की बात करते हैं, one plus Z two by Z one, लेकिन इसमें से ना जेड टू जीरो है तो जीरो बाई जेड वन भी जीरो होता तो वन प्लस जीरो तो वन आ गया, जेड टू की वैल्यू जीरो है, one by Z one, one by two है और लास्ट नंबर वन है। और टीसी की वैल्यू अगर मैं बोल दूं कि थर्ड वाले की आपके पास वैल्यू कितना है तो one plus Z two by Z one तो वन आ गया, जेड टू मतलब थ्री आ गया, वन बाई जेड वन मतलब जीरो आ गया और वन आ गया। सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है, जब एक सिंगल, ये single series element is the single series element, हर एक एलिमेंट को मैं सिंगल में कन्वर्ट कर लिया, single series element, single series element, last वाला भी ऐसे ये सिंगल सीरीज एलिमेंट। ये पता क्या है, single shunt element, single shunt element, single shunt element, single element series या शंट में हो, सिमेट्रिकल भी होता है, रेसिप्रोकल भी होता है, इसलिए सभी के डिटर्मिनेंट वन है, ऐसा हो नहीं सकता कि किसी का डिटर्मिनेंट वन ना हो, सभी के डिटर्मिनेंट वन आना पड़ेगा, सभी के डिटर्मिनेंट वन आना पड़ेगा, क्योंकि सभी सिंगल सीरीज या शंट एलिमेंट है, सभी में ए इक्वल टू डी है, क्योंकि सिंगल एलिमेंट सिमेट्रिकल होता ही है, सिंगल एलिमेंट सिमेट्रिकल होता है, इसको कोई रोक नहीं सकता। अब मैं बोल रहा हूं कि मेरे को ओवरऑल आंसर लिखना है तो बड़ा मजेदार है, बोला क्या मजेदार है, वन वन जीरो वन, फिर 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 one zero one by two और वन, और फिर वन थ्री जीरो वन। चलो मल्टीप्लाई कर लेते हैं फर्स्ट टू का, first row first column one into one और वन बाई टू तो थ्री बाई टू आ गया। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम किए तो वन आ गया, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम किए तो वन बाई टू आ गया, सेकंड रो सेकंड कॉलम किए तो वन आ गया। ये देखो मस्त मल्टीप्लिकेशन हो गया वन थ्री जीरो वन। मैं फास्ट क्यों सॉल्व कर रहा हूं, जैसा आपको देखिए कि फास्ट सॉल्व किया जा सकता है, माइंड सेटअप बड़ा गुड होना चाहिए, एकदम कंसंट्रेशन बड़ा गुड होना चाहिए। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम ऐसा बोलते समय पूरा फोकस होना पड़ता है, मजाक नहीं है ना, क्योंकि थोड़ा भी इधर उधर होगा तो कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाएगा। First row first column one into zero zero हो गया, one into three by two, ये थ्री बाई टू हो गया, इसको बोलते हैं first row first column. First row second column three by two into three nine by two plus one, nine by two plus one eleven by two होता है, तो इलेवन बाई टू हो गया। Second row first column one by two into one plus one into zero is the one by two. Second row second column three by two plus one that mean the five by two. ये देखो फाइव बाई टू, ये देखो टू क्रॉस टू का ये आंसर है आपके पास ट्रांसमिशन पैरामीटर। तो ये मेरा सब फेवरेट पार्ट है कि अगर मेरे को कोई, अगर मेरे को कोई ये टी नेटवर्क के साथ और कुछ भी लगा के दे दे, एक दो चार एलिमेंट, अगर मेरे को एक और टी नेटवर्क दे दे, अगर मैं अगर इंडिया के लिए पेपर फ्रेम करूं, इस टी नेटवर्क के साथ एक और टी नेटवर्क लगा दूं और लोग अगर नॉर्मली कैलकुलेट करना चाहते पहले तरीके से केवीएल वगैरह से, तो फिर शाम हो जाएगी, सॉल्व नहीं होगा केवीएल से, क्योंकि बड़ा सा कैलकुलेशन, ए निकालना बी निकालना, फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। और अगर कोई अगर एक टी नेटवर्क का सॉल्व करके दूसरा टी नेटवर्क बना रहा है तो भी बड़ा कैलकुलेशन जा जाएगा। मैं तो क्या करूंगा पता है, छह बार निकालूंगा और छह मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करूंगा, कुछ कुछ सेकंड लगते हैं मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करने में। Two cross two, mind setup should be good. तो तीन की जगह मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता कितना भी बड़ा लैडर स्ट्रक्चर दे दो, लेकिन फिर भी चलो वो लोग ज़्यादा परेशान नहीं करते। कभी ऐसा नहीं किया कि पाँच छः एलिमेंट से ज़्यादा दे दियो, चार पाँच एलिमेंट से ज़्यादा दे दियो, कभी ऐसा नहीं किया, कभी ऐसा करते नहीं। अगर कर भी लेंगे मेरे को तो प्रॉब्लम नहीं, मैं तो कितना भी लगा दे क्या फर्क पड़ता है, सबको एक एक एलिमेंट में कन्वर्ट कर दूँगा मस्त टाइप से। ये देखो आपके पास, ये भी देखो रेसिप्रोकल, बट ये सिमेट्रिकल नहीं है क्योंकि ओवरऑल नेटवर्क सिमेट्रिकल नहीं था भाई, वन टू थ्री था ना, तो ए इक्वल टू डी नहीं आया लास्ट में, लेकिन all resistive network are reciprocal network. तो मेरा फेवरेट इस चैप्टर में ट्रांसमिशन पैरामीटर है। अगर मेरे से कोई पूछे कि सर इस Two Port Network में आपका फेवरेट क्या है, तो मैं बोलूंगा ट्रांसमिशन पैरामीटर। कोई बोलेगा क्यों? क्योंकि मेरे को पता है ट्रांसमिशन पैरामीटर को सोचने का मेरा तरीका पूरे लोगों से अलग है और सबसे अच्छा तरीका है मेरे पास, क्योंकि मैं सोचता हूँ रेसिप्रोसिटी से, और मेरे को पता है सब लोग डिटर्मिनेंट का केयर नहीं करते और मैं केयर करता हूँ, तो मेरा Two Port Network transmission parameter के कारण और स्पेशल बन जाता है। देखो हो गया, सॉल्व हो गया। और इस तरीके से सोचना पड़ता है आपके पास। तो अगर मेरे सोचने का तरीका ये होगा तो बड़ा गुड हो जाएगा, नहीं? मेरे सोचने का तरीका अगर ये होगा तो कितना गुड होगा, कितना मस्त आ रहा है कि एक सिंगल सीरीज एलिमेंट जब आप बोलते हो रेसिप्रोकल और सिमेट्रिकल तो आप स्पेशल बन जाते हो। इस चैप्टर लोग, लोग Two Port Network से दूरी बनाते हैं, अपन दूरी नहीं बनाएँगे, अपना फेवरेट होगा ये। इसलिए बोला था कि पहले चैप्टर से ज्यादा फेवरेट ये होना चाहिए। एक single shunt element should be reciprocal and symmetrical, हमको पता है बात, नहीं पता है अपने को ये बात। तो अब, अब वर्कबुक से अगर एक आधी क्वेश्चन, क्वेश्चन सॉल्व करना है हमको, वर्कबुक से कोई क्वेश्चन सॉल्व करना है, समझना है कि सर ऐसे सॉल्व करें क्या, तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ जाते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर सेवन वर्कबुक का question number seven, workbook question number seven, workbook seven, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ गए, वर्कबुक क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया आपके पास, ध्यान से देखना, रीड करना अच्छे से, क्या बोलना चाह रहा है तो देख लो। एक अरेंजमेंट दिया है, बोला एक फिगर का अरेंजमेंट दिया है, वी वन और आई टू, वी वन और आई वन की वैल्यू गिवन है, बोला अरेंजमेंट में वी वन और आई वन की वैल्यू है, ये वी वन ये आई वन, ये थर्टी ट्वेंटी थ्री थर्टीन और टेन, थर्टी ट्वेंटी थ्री थर्टीन और टेन, ये V two and minus I two. बड़े ध्यान से देखना चाहिए कि कोई क्या बोल रहा है करके। लिखा हुआ आपके पास क्या अरेंजमेंट जो है आपके पास ये एबीसीडी पैरामीटर ऑफ नेटवर्क एन नॉट इज, मतलब ओवरऑल आपके पास एबीसीडी पैरामीटर गिवन है, आपसे इस एन नॉट का एबीसीडी पैरामीटर कोई चाह रहा है। ध्यान से अगर देखोगे तो ये वाला वी वन लिखा है, ये वाला आई वन लिखा है, ये we to लिखा और ये आई टू लिखा। तो देखो आपके पास लिखा क्या है, ये आई टू, ये V two, V one I one V two I two पूरा लिखा है। ये टू ओम और वन ओम, ये टू ओम और वन ओम। तो क्या दिया है वो ध्यान से देखो, क्या पूछा है वो ध्यान से देखो, और देखो आपके पास एन नॉट की वैल्यू क्या होगी, क्या दिया है, क्या ध्यान, क्या आपसे पूछा गया है, समझना चाहिए बोला। तो आपको एन नॉट का एबीसीडी पैरामीटर्स फाइंड आउट करना है। तो पता आपके पास क्वेश्चन में क्या है, आपको ओवरऑल एबीसीडी पैरामीटर दिया है क्योंकि overall V one, overall I one, overall V two, overall I two के फॉर्म में लिखा हुआ है। तो आपको ओवरऑल एबीसीडी पैरामीटर दिया है और आपको एन नॉट का एबीसीडी पैरामीटर निकालना है। तो अगर मैं बोलूँ कि ये एन नॉट का एबीसीडी पैरामीटर आपको निकालना है, इसका एबीसीडी पैरामीटर क्या होगा, तो आप बोल सकते हो सर ये तो वही वाला नेटवर्क है जो आप बता के रखे हो, नहीं पता होता तो इसको सॉल्व करते हैं। तो सर ये वाला जो नेटवर्क है इसका ट्रांसमिशन पैरामीटर जो होता है वो होता है sir one plus Z two by Z one, फिर सर जेड टू होता है, फिर सर वन बाई जेड वन होता है और वन होता है, ये आपको पता है सर। बस ध्यान रखना कि इसमें कभी मिस्टेक ना हो क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट वन होना चाहिए इस वाले मैट्रिक्स का। तो जेड टू की वैल्यू जो है वो टू है और जेड वन की वैल्यू वन है, तो वन प्लस टू थ्री आ गया यार ये, और जेड टू की वैल्यू टू आ गया और one by Z one one आ गया और ये वन आ गया, three to one one check करो। और अगर ऐसा है तो इसका डिटर्मिनेंट देखो आपके पास ये रजिस्टिव नेटवर्क इसका डिटर्मिनेंट वन आना चाहिए, तो determinant of T equal to देखो वन आ रहा है ये। तो ओवरऑल एक्चुअली क्या हुआ कि ये ट्रांसमिशन पैरामीटर है, ये ओवरऑल ट्रांसमिशन पैरामीटर है। तो ये ट्रांसमिशन पैरामीटर जो था ये ओवरऑल है टोटल। फिर transmission parameter network N naught का है, टी नॉट लिख दिया एन नॉट का है। फिर ट्रांसमिशन पैरामीटर्स वो रजिस्ट्री नेटवर्क का है, आर नेटवर्क जो रजिस्ट्री नेटवर्क था। तो टोटल एबीसीडी पैरामीटर कितना दिया था, थर्टी, ट्वेंटी थ्री, थर्टीन और टेन ये। और अगर मैं बोलूं कि एन नॉट का एबीसीडी पैरामीटर क्या होगा तो नहीं पता, वही तो निकालना है, A naught, B naught, C naught और डी नॉट। एक रजिस्ट्री नेटवर्क है उसका एबीसीडी पैरामीटर अपने को पता है कि three two one one, three two one one, this one ये। तो आपको ना नॉर्मली क्या होता है कि दो एबीसीडी पैरामीटर्स को मल्टीप्लाई करना रहता है बट और टोटल निकालना रहता है। इस बार टोटल दिया था, एक का आप निकाल दिए क्योंकि रजिस्ट्री नेटवर्क था और वो भी इतनी इजीली निकाली क्योंकि हमारे नोन वाला नेटवर्क था, नहीं होता तो सॉल्व करते और फिर इसको सॉल्व करेंगे। अब, अब अगर मैं बोलूं कि चलो मल्टीप्लाई करते फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो पता है कितना होगा, three A naught plus B naught, ये हुआ पहला आंसर, मतलब इस वाले का। First row second column two A naught plus B naught, C naught और डी नॉट तो three C naught plus D naught, और ये आ गया आपके पास two C naught plus D naught, this one ये। और इधर आपके पास है थर्टी, ट्वेंटी थ्री, थर्टीन और टेन, दिस वन ये। अगर मैं कंपेयर करूं, मैट्रिक्स को कंपेयर कर सकते हैं भाई, टू क्रॉस टू मैट्रिक्स अगर आमने सामने लिखा हो इक्वल टू के साथ तो कंपेयर किया जा सकता है। कैसे कंपेयर करें बताओ। थर्टी इक्वल टू कितना हुआ पता है, three A naught plus B naught, equal to thirty है। फिर two A naught plus B naught equal to कितना है, तो two A naught plus B naught equal to पता है कितना है, ट्वेंटी थ्री है। अगर मैं एक दूसरे को इसको माइनस कर दूं तो पता है कितना आ जाएगा, A naught equal to seven आ जाएगा, और सेवन को अगर मैं पुट कर दूं तो ट्वेंटी वन हो जाएगा, plus B naught equal to thirty हो जाएगा, और बी नॉट की वैल्यू जो है आपके पास वो नाइन आ जाएगा। तो ए नॉट सेवन आ गया, बी नॉट नाइन आ गया। Similarly, similarly three C naught plus D naught की वैल्यू नाइन है, और two C naught plus D naught की value three C naught plus D naught के लिए थर्टीन है, थर्टीन, और two C naught plus D naught की वैल्यू जो है वो कितना आपके पास टेन। इसको भी माइनस कर दो यार, minus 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 cancel out, तो ये आ गया C naught equal to thirteen minus, तो ये थ्री आ गया। तो थ्री को पुट करोगे तो nine plus D naught equal to thirteen, तो डी नॉट की वैल्यू फोर आ गया। चेक करने एक बार, इसका मतलब है जो एन नॉट है आपके पास, ये एन नॉट, इसका जो ट्रांसमिशन पैरामीटर है पता कितना आ रहा है, ए नॉट की वैल्यू सेवन, बी नॉट की वैल्यू नाइन, सी नॉट की वैल्यू थ्री और डी नॉट की वैल्यू फोर। ये, ये आ गया आपके पास। यही हमारा क्वेश्चन था, ये हमारा क्वेश्चन था। तो आपके लिए बड़ा अच्छा फॉर्मेट हो गया कि दो नेटवर्क मल्टीप्लाई हो सकते हैं, सॉल्व कर लिया अपन। तो ऐसे क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी, ये GATE का क्वेश्चन नहीं है लेकिन ऐसे क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आपसे कोई कुछ पूछना चाहता है, ओवरऑल आपको दे दिया गया, ओवरऑल कैसे पता चला तो आपको क्लियर रहना चाहिए V one I one V two और माइनस आई टू था, तो ओवरऑल, ओवरऑल से आप ये फाइंड आउट कर लिए, ओवरऑल से फाइंड आउट कर लिए बोला, ठीक है, ओवरऑल से फाइंड आउट कर लिए। देख रहा होगा ध्यान से, पता आपके पास ओवरऑल क्या था, जो ट्रांसमिशन पैरामीटर था टोटल ओवरऑल जो था आपके पास, जो गिवन था क्वेश्चन में, जो ओवरऑल आपके पास गिवन था वो था थर्टी, ट्वेंटी थ्री, थर्टीन और टेन था, ये ओवरऑल था। फिर आपको एक निकालना था, ये आपको निकालना था A naught, B naught, C naught और डी नॉट। एक रजिस्टिव नेटवर्क था जिसको आप लिख लिए थे थ्री टू वन वन। पता आपके पास एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, ये तो हो गया सॉल्व। मेरे को पता है कि एक रजिस्टिव नेटवर्क है तो रेसिप्रोकल नेटवर्क होता है, और रेसिप्रोकल नेटवर्क है तो उसका डिटर्मिनेंट वन होना चाहिए। तो देखो आपके पास three minus two equal to one, अच्छी बात है। अगर मैं बोलूँ कि देखो टोटल को एक बार चेक करो, बताओ डिटर्मिनेंट ऑफ टी टोटल कितना आएगा, पता है कितना आ रहा पता है आपके पास? अगर मैं देखूँ तो three hundred minus thirteen into twenty three two ninety nine होता है। तो पता आपके पास ओवरऑल जो नेटवर्क है, क्योंकि एन नॉट के बारे में तो आपको नहीं पता, वो तो अननोन है। ओवरऑल नेटवर्क रेसिप्रोकल नेटवर्क है, ओवरऑल नेटवर्क टू नेटवर्क का मल्टीप्लिकेशन है, ओवरऑल रेसिप्रोकल है, एक रजिस्टिव नेटवर्क है रेसिप्रोकल तो दूसरे को रेसिप्रोकल होना चाहिए, तो this network should be reciprocal.
Should be reciprocal, should be reciprocal. ये नेटवर्क, ये एन नॉट, और अगर ये रेसिप्रोकल है तो कंफर्म है कि A naught D naught minus B naught C naught की value A naught D naught minus B naught C naught की वैल्यू वन आना चाहिए। इसको बोलते हैं एनालिसिस, इसको बोलते हैं एक नया अपने आप में आपका सबसे बाकी लोगों से सोचना। देखो इसका डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है, seven into four, seven into four minus B naught nine into three, आ रहा है कि नहीं, वन आ रहा है कि नहीं, यस आ रहा है। इसका मतलब है कि अगर ओवरऑल नेटवर्क रेसिप्रोकल है और एक नेटवर्क अगर रजिस्टिव नेटवर्क है रेसिप्रोकल, तो दूसरा नेटवर्क रेसिप्रोकल होना चाहिए यार। दो रेसिप्रोकल नेटवर्क का मल्टीप्लिकेशन भी रेसिप्रोकल होगा तो दो रजिस्टिव नेटवर्क का प्रोडक्ट भी रेसिप्रोकल होगा, क्योंकि रजिस्टिव नेटवर्क रेसिप्रोकल होता है। एक और रजिस्टिव नेटवर्क, एक रजिस्टिव नेटवर्क उसके बाजू में एक और लगा दिए तो overall network should be reciprocal. इसका मतलब ये है कि हम ये मान रहे हैं कि जो एन नॉट है उसमें रजिस्ट्री एलिमेंट्स लगे होंगे, लेकिन हमको इंटरेस्ट नहीं है कि कैसे कैसे लगे होंगे या कैसे फ्रेम करना, उसमें इंटरेस्ट नहीं है। बट ओवरऑल अगर ये, ओवरऑल अगर ये रेसिप्रोकल नहीं होता तो हम बोल देते कि जो एन नॉट है उसके अंदर डिपेंडेंट सोर्स होंगे मे बी, और वो उसके कारण वो नॉन रेसिप्रोकल है, इसलिए हम नहीं बता सकते। लेकिन हम देखें कि ओवरऑल जो नेटवर्क था इसका डिटर्मिनेंट वन आ रहा है ओवरऑल, इसका तो रेसिप्रोकल है, ऊपर से एक रजिस्टिव नेटवर्क है तो दूसरे की बनती है, क्योंकि अगर ये नॉन रेसिप्रोकल होता तो फिर ये रिजल्टेंट रेसिप्रोकल कैसे आ जाता, नहीं आता। इसको बोलते हैं एनालिसिस करना। डिपेंड करता है, बोला डिपेंड करता है कैसे आप सोचते हो, कैसे आप समझते हो, आप पे, आप पे डिपेंड करता है, बोला ओवरऑल आपके सोचने के तरीके पे डिपेंड करता है। तो देखो आ, तो आसान नहीं होता क्योंकि कोई ऐसा सोचना नहीं चाहता, सब लोग सिर्फ सॉल्व करना चाहते हैं। लोग एनालिटिकल वे में बड़े अच्छे से इस चैप्टर को लेते नहीं, सब लोग सॉल्व करना चाहते हैं, सॉल्व सॉल्व सॉल्व, सोचते नहीं कि बड़े बहुत मजेदार चैप्टर है, बहुत ही मजेदार चैप्टर है, one of the best easy conceptual interesting chapter. Her chapter का अपना अपना एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो किसी, किसी, किसी को भी हर, हर चीज में इंटरेस्ट क्रिएट किया जाता है। कोई भी दुनिया में कोई भी व्यक्ति बोरिंग नहीं है, सिर्फ समझना पड़ता है कि उसका इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है, क्योंकि वैरायटी ऑफ लोग होते हैं, वैरायटी ऑफ चैप्टर होते हैं। तो हो सकता है कि कोई व्यक्ति आपको बड़ा बोरिंग लगता हो और किसी दूसरे को वो दुनिया का सबसे इंटरेस्टिंग व्यक्ति लगता हो। यही वही चैप्टर है आपके पास, Two Port Network. इसको कई लोग लास्ट में पढ़ते हैं, बोलते हैं बहुत बोरिंग है Two Port Network यार, बेकार है, सब इक्वेशन लिखते हैं, सॉल्व करते हैं। अब सोचने का नजरिया चेंज करो तो सबसे इंटरेस्टिंग चैप्टर बना दिया अपन, सबसे इंटरेस्टिंग चैप्टर बना दिए। तो ऐसे वेराइटी ऑफ लोग भी होते हैं दुनिया में। हम कई बार लोग सोचते हैं बहुत बोरिंग है, लेकिन किसी दूसरे के नजरिए से वो दुनिया का सबसे एंटरटेनिंग पर्सन है। तो सब लोग एक समान बिहेव थोड़ी करेंगे, सिर्फ नजरिया चेंज करना पड़ता है। तो Two Port Network हो चाहे कोई एक बोरिंग सा व्यक्ति हो, वो इंटरेस्टिंग हो सकता है। हमारे पास क्या था? हमारे पास था थर्टी, ट्वेंटी थ्री, थर्टीन और टेन, और एक नेटवर्क एन नॉट था जिसकी value A naught, B naught, C naught और डी नॉट, ट्रांसमिशन पैरामीटर, और एक आपके पास था थ्री टू वन वन, ऐसे था आपके पास। यस, अगर आप कभी मैट्रिक्स पढ़े होंगे तो मैट्रिक्स में आपको पता होगा कि प्री मल्टीप्लिकेशन पोस्ट मल्टीप्लिकेशन अगर आप जानते होंगे। अगर मैं बोलूँ कि इस नेटवर्क का, इस नेटवर्क का ये एक नेटवर्क है आपके पास, इसका एडजॉइंट क्या होगा? इसका एडजॉइंट, एडजॉइंट होगा भाई one three one three minus two one minus one, इसका एडजॉइंट, इसका इनवर्स अगर ये टी बी बोल देता हूँ इसको और ये टी नॉट है, तो अगर मैं बोलूँ कि इसका डिटर्मिनेंट कितना है तो इसका डिटर्मिनेंट तो जो है वो वन है, तो जिसका डिटर्मिनेंट वन होता है उसका एडजॉइंट ही उसका इनवर्स हो जाता है। तो अगर इस टीबी नेटवर्क का अगर मैं इनवर्स बोलूँ कि कितना होगा, तो एडजॉइंट अपॉन डिटर्मिनेंट मतलब वन थ्री माइनस टू और माइनस वन, यही इसका इनवर्स है क्योंकि डिटर्मिनेंट वन है। पोस्ट मल्टीप्लिकेशन कभी अगर आप सुने होंगे, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन कभी आप अगर सुने होंगे तो के, केले हैमिल्टन थ्योरम में सुने होंगे, तो मैं क्या कर सकता हूँ पता आपके पास, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ, पता किसका, उसके इनवर्स का, थर्टी ट्वेंटी थ्री थर्टीन और टेन। अगर मैं पोस्ट मल्टीप्लिकेशन कर दूँ, पोस्ट मल्टीप्लिकेशन इस नंबर के इनवर्स का दोनों साइड कर सकता हूँ मैं, तो क्या करूंगा पता है, वन माइनस टू माइनस वन और थ्री, ये पोस्ट मल्टीप्लिकेशन किया, ये ए नॉट था, ये बी नॉट था, ये सी नॉट था, ये डी नॉट था। एक नेटवर्क, एक मतलब मैट्रिक्स है आपके पास, उस मैट्रिक्स का इनवर्स का अगर मल्टीप्लाई करो तो इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बोलते हैं। तो ये एक आई मैट्रिक्स बन गया, और आई मैट्रिक्स को किसी से भी मल्टीप्लाई करो किसी भी मैट्रिक्स से तो वो मैट्रिक्स बन जाता है। तो आई मैट्रिक्स बन जाएगा आपके पास, ये आई मैट्रिक्स बन जाएगा टू क्रॉस टू का आई मैट्रिक्स मतलब वन जीरो जीरो वन, ये आई मैट्रिक्स है। इस आई मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी है कि किसी से भी मल्टीप्लाई करो, ये मल्टीप्लाई होने के बाद यही मैट्रिक्स रहेगा, बचा लेफ्ट साइड, इसको बोलते हैं post multiplication of any matrix. किसी भी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं और result will be same, resultant, uh, हमेशा वैलिड होगा इक्वल टू के बाद। तो अगर आप एक मैट्रिक्स को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करो तो एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनता है। तो चलो इसमें सॉल्व करते हैं, first row first column, thirty into one और twenty three into minus one, तो थर्टी और ट्वेंटी थ्री के तो कितना आ गया बेटा, सेवन आ गया, देखो ध्यान से। और first row second column, first row second column करते हैं तो थर्टी इंटू टू तो माइनस सिक्सटी हो और ट्वेंटी थ्री तो minus sixty plus twenty three into three तो नाइन, सिक्सटी नाइन हो गया। फिर थर्टीन तो थर्टीन और minus ten, thirteen minus ten, thirteen into two तो minus twenty six, minus twenty six plus thirty. ध्यान से अगर देखा जाए जो कि आपके पास एक एन नॉट मैट्रिक्स जो है वो आपके पास आ रहा है, तो पता क्या क्या आ गया, सेवन तो माइनस ये नाइन, ये कितना आ गया थर्टीन माइनस टेन मतलब थ्री, और ये आ गया फोर, ये आ गया आपके पास A naught, B naught, C naught और डी नॉट। ये पूरा मैथ्स हो गया, एक्चुअली मैथ्स हो गया। तो मैं केले, केले हैमिल्टन थ्योरम अगर आप पढ़े होंगे, केले हैमिल्टन थ्योरम आप अगर जानते होंगे तो every square matrix satisfied by its own characteristic equation, the statement for Cayley Hamilton theorem. अगर आप, अ, मैथ्स अच्छे से जानते हो तो क्या लिखा रहता है केले हैमिल्टन थ्योरम में कि every square matrix Satisfied by its own characteristic equation. अगर आप थोड़ा सा अच्छे से जानते होंगे आइगन वैल्यूज के बारे में सब, तो, तो मैं पोस्ट मल्टीप्लिकेशन के उसके इनवर्स का, तो फिर A naught B naught C naught बचा। तो राइट साइड में से अगर मेरे को इसको हटाना है तो इसके इनवर्स को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो तो ये वन बन जाएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाएगा। आइडेंटिटी मैट्रिक्स किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करने से यही मैट्रिक्स आ जाता है। तो अगर किसी को आपको हटाना है तो आप अगर ये सामने होता तो मैं प्री मल्टीप्लिकेशन कर देता इसके इनवर्स का, तो भी गायब होता। ये बाद में है तो बाद के किसी मैट्रिक्स को हटाने के लिए post multiplication of that inverse करते, इसके इनवर्स का पोस्ट मल्टीप्लिकेशन, तो बस ये बचेगा, तो इसमें मल्टीप्लाई कर दो पोस्ट इनवर्स, तो ये, ये रिजल्ट हो गया आपके पास। देखो ध्यान से, तो मैं बोल रहा था देखो ये क्वेश्चन क्या है, अगर मैं इस नेटवर्क को बोलूं, ध्यान देखने रहना, ये, ये कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है, फाइव प्लस जे फोर एक आर एल नेटवर्क हो सकता है, एक मिडिल में एक रजिस्टिव नेटवर्क है क्योंकि टू प्लस जे जीरो है, टू प्लस जे जीरो मतलब रियल नंबर है, टू प्लस जे जीरो मतलब रियल नंबर है, फिर फाइव माइनस जे फोर है मतलब ये आर सी नेटवर्क है होगा, आर सी नेटवर्क में इंपिडेंस रियल और ये माइनस जे फोर, तो आप बोल सकते हो कि ये एक सीरीज आर सी नेटवर्क है, ये एक सीरीज आर एल नेटवर्क है और ये रजिस्टिव नेटवर्क है, दिस वन। ये अगर मैं इसको ध्यान से अगर मैं बोलूँ कि देखो एक फिगर एक बेसिक कॉम्प्लेक्स नेटवर्क है, ये एक रजिस्टिव नेटवर्क है, ये आपके पास एक सीरीज आर एल नेटवर्क हो सकता है क्योंकि इंपिडेंस आपके पास दिख रहा है five plus R plus J omega L, R plus J omega L, ये R minus J upon J upon omega C, ये जरूरत नहीं है इसकी, ऐसी जस्ट बताने के लिए जनरल नॉलेज की बात करो। तो ये आपके पास एक आरसी नेटवर्क है बोल सकते हो, एक आरएल नेटवर्क है बोल सकते हो, और ये रजिस्टिव नेटवर्क है क्योंकि इसमें इमेजिनरी पार्ट जीरो है, बाकी ऐसी जरूरत नहीं है, जस्ट मैं कुछ नॉलेज की बात कर लेता हूँ हमेशा। फिर बोला था कि इसका एबीसीडी पैरामीटर फाइंड आउट करो, एबीसीडी पैरामीटर्स फाइंड आउट करो ऐसा बोला था, और ए ऑप्शन आपके पास था तो three point five plus J two, twenty point five, twenty point five, three point five minus J two, ये B option three point five plus J two, thirty point five, zero point five, three point five minus J two, this one, C ten, two plus J zero, two plus J zero, ten, D options seven plus J four, zero point five, thirty point five और सेवन माइनस जे फोर, ये ऐसे फोर ऑप्शंस। तो मैं बोला कि देखो हमारा कंसेप्ट क्या कहता है, हमारा कंसेप्ट क्या कहता है, ठीक है, हमारा कंसेप्ट ये कहता है कि एक basic complex network without dependent source एक रेसिप्रोकल नेटवर्क है। सिमेट्रिकल है कि नहीं? Five plus J four, five minus J four symmetrical नहीं है, तो ये रेसिप्रोकल नेटवर्क है। यस, सही बात है। ये एक एसिमेट्रिकल नेटवर्क है, सही बात है। सिमेट्रिकल नहीं है क्योंकि फाइव प्लस जे फोर उधर होता तो सिमेट्रिकल हो जाता। रेसिप्रोकल नेटवर्क इसका मतलब है कि इसका जो डिटर्मिनेंट होगा उसकी वैल्यू वन होगी और A not equal to D होगा, तो ए डी के बराबर तो हो नहीं सकता। सी ऑप्शन आपके पास पॉसिबल नहीं है, सी ऑप्शन आपके पास पॉसिबल नहीं है, तो सी ऑप्शन पहले खत्म हो गया क्योंकि इसमें ए इक्वल टू डी था। वैसे भी ये ए इक्वल टू डी था आपके पास तो कैंसिल आउट हो गया, और इसका डिटर्मिनेंट भी अगर आप ध्यान देखोगे ना तो हंड्रेड माइनस फोर आ रहा है, नाइन्टी सिक्स आ रहा है, नाइन्टी सिक्स, तो डिटर्मिनेंट वाइज भी गलत है, तो सी ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया। चलो सी ऑप्शन रॉन्ग, सी को देख लिए। अगर मैं बोलूँ देखो 3.5 और जे टू आपके पास, तो 3.5 का आपके पास मतलब सेवन बाई टू है, सेवन बाई टू मतलब forty nine by four plus four, तो forty nine by four plus four है ये। ए प्लस जे बी और A minus J B, A square plus B square होता है, तो ए स्क्वायर हो गया सेवन बाई टू का square forty nine by four plus two का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी पॉइंट फाइव का स्क्वायर है, मतलब फोर हंड्रेड से ज़्यादा, और ये तो इतना कम है, ये कभी वन हो ही नहीं सकता, तो ए ऑप्शन रॉन्ग हो गया भाई, पता चल गया अपने को ए ऑप्शन रॉन्ग, क्योंकि डिटर्मिनेंट वन हो नहीं सकता। इस वाले में डिटर्मिनेंट में अगर गए तो ये आपके पास आ गया forty nine by four, forty nine by four plus four और ये माइनस थर्टी पॉइंट फाइव, तो one by two into thirty point five, तो फिफ्टीन के आसपास आ रहा है, और ये आपके पास आ गया ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन, तो ये लगभग वन के आसपास आ सकता है, ठीक है। इस वाले की बात करें तो इस वाले में पता है डिटर्मिनेंट कितना आ रहा है, ये भी आ रहा है forty nine by four, forty nine by four मतलब वन और टू, तो ये ट्वेल्व समथिंग आपके पास, ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव आपके पास लगभग अगर देखा जाए तो प्लस फोर, तो ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव तो सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव है, माइनस ये थर्टी पॉइंट फाइव आपके पास और ये जीरो पॉइंट फाइव है। अगर मैं ध्यान से देखूँ आपके पास ये, तो अगर यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो देखो यहाँ पे जो रिजल्ट्स है ये सेवन, सेवन स्क्वायर किया ना, नहीं नहीं ये फोर्टी नाइन प्लस सिक्सटीन है, सॉरी सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन है, तो फिफ्टी सिक्सटी फाइव आ रहा है, और ये थर्टी पॉइंट फाइव और वन बाई टू है तो फिफ्टीन के आसपास आ रहा है, तो ये भी वन नहीं हो सकता, तो ये वन हो नहीं सकता, दिख गया आपको, ये वन हो नहीं सकता, तो बी ऑप्शन कंफर्म वन है, बिना सॉल्व किए मैं कंफर्म हूँ कि बी ऑप्शन वन है। और क्यों एक ऑप्शन सेटिस्फाइड किया पता है? क्योंकि एक ऑप्शन सही था, बाकी को कोई कोई फोकस नहीं किया, मतलब क्वेश्चन पेपर फ्रेम करने वाला जो भी आईआईटी का प्रोफेसर होगा वो इतना फोकस नहीं किया कि बाकी को डिटर्मिनेंट चेक कर लेगा, क्योंकि लोग चेक नहीं करते बोला। तो बी आंसर आ गया बोला, बी आंसर आ गया, क्योंकि हमको पता है कि basic complex network reciprocal network होता है। अदरवाइज देखो कैलकुलेशन में कोई अगर सॉल्व करने जाएगा तो उसको बड़ा टफ लगेगा, उसको लगेगा यार बहुत सारा कैलकुलेशन है, उसको लगेगा इतना सारा कैलकुलेशन करना पड़ता है, इतना सारा कैलकुलेशन अपन कैसे करेंगे। देखो आ गया। ऐसा नहीं कि कैलकुलेशन नहीं कर सकते, कब वो भी कर देता हूँ। अगर अगर किसी को ये सब नहीं पता हो तो उसको तो फिर बेसिक आना चाहिए यार। अब आपको पता ही है कि टी नेटवर्क है, देखो जब वो लोग दूसरी कोई चीज़ पूछते तो बड़ा सिंपल नेटवर्क देते तो देखो आपके पास टी नेटवर्क दिए, तो अगर मैं बोलूँ कि बताओ इंपिडेंस मैट्रिक्स क्या होगा, तो बता दो कि यार इंपिडेंस मैट्रिक्स फर्स्ट टू को ऐड कर दो तो five plus two seven, seven plus J four हो गया, पता है सेवन प्लस जे फोर हो गया, ये टू आ गया, ये टू, इंपिडेंस मैट्रिक्स लिख रहा हूँ, और इधर अगर टू को ऐड कर दिए तो सेवन माइनस जे फोर आ गया, पता है सेवन माइनस जे फोर, कितना मस्त हो गया देखो। इसका मतलब है कि वी वन इक्वल टू, अगर मैं बोल दूँ वी वन इक्वल टू, और बड़े अगर जब आपके पास ऐसे नंबर रहते तो बड़ा अच्छे से आपको सॉल्व करते आना चाहिए। आप जेड वन वन के टर्म्स में निकाल सकते हो कि V one equal to Z one one I one plus Z one two I two है। जब आपको कॉम्प्लेक्स नंबर दिख रहा है तो क्यों आप आ, उस फॉर्म में सॉल्व करोगे? कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखना टाइम टेकिंग होता है। ये एबीसीडी पैरामीटर लिख रहा है, जेड वन वन पता है, जेड वन टू पता है, Z two one, Z two two one पता है। V one equal to A V two minus B I two होता है, ठीक बात है। I one equal to C V two minus D I two होता है, ये भी सही बात है जी। ये देखो ABCD parameter, Z parameter लिख दिया। ए की वैल्यू कितना होता है, तो ए की value V one by V two होता है when I two equal to zero, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं बोल रहा हूँ कि देखो ए की बात करना चालू किए तो आई टू की वैल्यू जीरो पुट करो तो V one equal to Z one one I one हो गया और V two equal to Z two one I one हो गया। तो अगर मैं V one upon V two that means the A की बात कर रहा हूं तो answer will be Z one one upon Z two one होगा। Z one one upon Z two one होगा, इसका मतलब seven plus J four divide by कितना होगा, टू होगा। तो ये कितना आ गया, three point five plus J two आ गया। देखो आंसर आ गया, ऐसी कोई बड़ी बात है क्या, ये आ गया, ये आंसर आ गया three point five plus J two. तो three point five plus J two A और बी ऑप्शन दोनों में था, तो सी और डी कैंसिल आउट हो गया, अच्छी बात है। सेकंड की बात करते हैं कि अगर मेरे को बी की वैल्यू निकालना है तो बी की वैल्यू कितना होता है इंपेडेंस के फॉर्म में, माइनस बी की value minus V one upon I two, तो minus V one upon I two one V two equal to zero. अब अगर मेरे को we to zero put करना है तो we to zero अगर मैं पुट कर रहा हूँ तो पता कितना आएगा, Z two one I one plus Z two two I two, ठीक है। V one equal to Z one one I one plus Z one two I two, इतना है। आपको निकालना है V one upon I two, तो क्यों ना मैं इसको सॉल्व करना चालू करूँ कि V one upon I two निकालना है तो जेड वन वन और I one को आप रिप्लेस कर दो यार, तो I one की वैल्यू होगी minus Z two two I two upon Z two one, ठीक है, और plus Z one two I two. तो अगर मैं बोलूँ कि ठीक है, अगर आप आई टू को कॉमन लेना चाहते हो तो Z one two minus Z one one Z two two upon Z two one, ये इतना हमारे पास रिजल्ट है। तो अगर मैं बोल दूं कि देखो आपके पास minus V one upon I two की वैल्यू कितना होगा, तो we one है, ये आई टू है, सॉल्व कर लेते हैं एक बार अच्छे से देख लो। तो Z one two Z two one minus Z one one Z two two upon Z two one, इतना आया। मेरे को निकालना था minus V one upon I two, B की वैल्यू, तो बी की value minus V one upon I two find out करना था, तो रिजल्ट कितना आ गया, ये आ गया Z one one Z two two minus Z one two Z two one, इसको डिटर्मिनेंट ऑफ जेड भी बोल सकते हो, divide by Z two one, तो determinant of Z divide by Z two one, ये तो अगर मैं सॉल्व कर रहा हूँ बोला कि डिटर्मिनेंट ऑफ जेड कितना है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ जेड कितना है seven into seven forty nine plus sixteen minus two two four, तो ये आ गया आपके पास फोर, तो ट्वेल्व हो गया, फोर्टी नाइन प्लस ट्वेल्व, सही है एकदम, फोर्टी नाइन प्लस ट्वेल्व तो ये फिफ्टी नाइन हो गया, सिक्सटी, सिक्सटी टू आ गया आपके पास। चेक करना है एक बार, नहीं फोर्टी नाइन तो फिफ्टी नाइन सिक्सटी वन आ गया। तो एक बार चेक कर लेंगे कि सेवन और seven forty nine, A square plus B square, तो forty nine plus sixteen minus two into two four, तो ट्वेल्व बच गया ना, फोर्टी नाइन में आपके पास ट्वेल्व हो गया, तो फोर माइनस के तो सिक्सटी वन आ गया डिटर्मिनेंट ऑफ जेड। ये जेड टू वन की वैल्यू कितना है, तो जेड टू वन की वैल्यू जो है आपके पास, जेड टू वन की वैल्यू देखो बी की वैल्यू निकाल रहा हूँ, डिटर्मिनेंट जेड सिक्सटी वन है divide by Z two one और जेड टू वन की वैल्यू टू है, तो ये आ गया आपके पास थर्टी पॉइंट फाइव, ये थर्टी पॉइंट फाइव आ गया। थोड़ी ऐसा सब रिजल्ट याद कर लेंगे, कई लोगों को लगता है कि हम ये याद करके दुनिया जीत लेंगे, ऐसा थोड़ी होता है, ऐसा थोड़ी होता है आपके पास कि इसको याद करके दुनिया जीतेंगे। नो नो नो, जितने भी अच्छे लोग होते हैं ये सब याद नहीं करते। सिंपल थर्टी पॉइंट फाइव आ गया, देखो आपके पास ए निकाल दिया, बी निकाल दिया in terms of Z parameter, A निकाल दिया और बी निकाल दिया, वैसे आप सी निकाल सकते हो, वैसे आप डी निकाल सकते हो, वैसे ही देखो ए और बी मैं निकाल लिया, सी और डी नहीं निकालूंगा, ठीक है, सी और डी नहीं निकालूंगा बोला, तो सी और डी आप निकालोगे, मैं ए और बी निकाल दिया, सी की वैल्यू निकालोगे पता कितना आ रहा है, डी की वैल्यू निकालोगे in terms of Z parameter, in terms of Z parameter, फिर डी की वैल्यू निकाल लोगे आप। सी की वैल्यू बताओ, सो सी की value one upon Z two one आ रहा है, C equal to one upon Z two one आ रहा है, one upon Z two one, ये सी की वैल्यू, ठीक है भाई, कुछ लोग निकालिए सी की value one upon Z two one, निकल सकता था बड़ा ईजीली, लेकिन मैं आप पे छोड़ा। डी की वैल्यू बताओ, Z two two upon Z two one, Z two two upon Z two one, Z two two upon Z two one, ये डी की वैल्यू, ये फोकस करना कैमरा यहाँ पे, ये सी ओ डी की वैल्यू लिख दिया बोला मैं, निकाल लिए होंगे फटाफट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ऐसा नहीं कि किसी को बड़ी चीज़ नहीं पता, बड़ा कंसेप्चुअल नहीं पता तो सॉल्व नहीं करेगा, लोग सॉल्व करते हैं, वो तो अपने पे डिपेंड करता है कि हम बड़ा बेसिक सॉल्व करना चाहते हैं कि गजब टाइप का सोचते हैं, गजब टाइप का सॉल्व करना चाहते हैं। तो अपने को दोनों चीज़ आना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमको सॉल्व करना नहीं आता है और हमको कंसेप्ट आता है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ सॉल्व करना आता है लेकिन बड़ा कंसेप्चुअल गुड लेवल पे हम नहीं जानते। दोनों ही तरीका आपको आना चाहिए, पता नहीं किस दिन क्लिक करे ना करे, कई बार ऐसी होती है सिचुएशन होता है, माइंड सेटअप होता है, कभी क्लिक करता कभी नहीं करता, तो वैरायटी ऑफ थिंग्स आपको गुड आइडिया होना चाहिए, वैरायटी ऑफ थिंग्स का गुड आइडिया होना चाहिए। तो किसी भी क्वेश्चन को जब आप अटेम्प्ट करना चालू करते हैं तो सोचना वाला पार्ट जो होना चाहिए वो बेस्ट होना चाहिए। बहुत बार लोग सोचते हैं कि मतलब सिंपल सॉल्व करना चाहते हैं, ऐसे चेक नहीं करते बोला, कौन चेक करना चाहेगा? आपको लगता है कि कोई चेक करता होगा ऐसा, ऐसा कोई चेक करता होगा आपके पास लगता नहीं, बहुत ही कम लोग सिंपल लोग सॉल्व करना चाहते हैं।
तो मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हो गया वो रेसिप्रोसिटी, अ, कंडीशन हो गई कि रेसिप्रोसिटी कंडीशन क्या होती है ट्रांसमिशन पैरामीटर्स की, ठीक है। अब देखो ध्यान से कि अगर मेरे को क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करना है, चलो आ जाओ, one of the good question में आज तक Two Port Network के जितने भी क्वेश्चन आए उसमें से क्वेश्चन नंबर 8 मेरे को आज तक का सबसे गुड क्वेश्चन लगा। क्वेश्चन नंबर 8 आज तक का गुड लगा है क्योंकि उसमें सब कुछ अप्लाई करने के लिए दे दिया था आपके पास। ये वन रेशियो टू था आपके पास, स्टेप अप ट्रांसफार्मर था बोला, याद होगा ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन भी अपन सॉल्व भी कर रहे थे अगर आपको याद होगा तो। अब मैं से ना पूछा सिर्फ एक चीज़ ए, ये सिर्फ एक पैरामीटर पूछा अगर मैं ध्यान से देखूँगा तो, और, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो ऑप्शन थे आपके पास। ऐसे क्वेश्चन अभी आएँगे तो चांसेस कम होते हैं, अभी आएगा तो न्यूमेरिकल आंसर टाइप बन जाएगा। ये वी वन और I one, अगर मैं एग्जाम दे रहा हूँ और मेरे से कोई ए पूछ रहा है कि बताओ ट्रांसमिशन पैरामीटर ए पूछ रहा है और डेफिनेशन भी नहीं दिया, बस V one I one V two I two दे दिया है, V one I one V two I two दे दिया, इट्स ओके नो प्रॉब्लम। और बोला कि बताओ आंसर क्या होगा, ये क्वेश्चन हमारे पास, देखो ध्यान से ये क्वेश्चन। अब देखो ध्यान से कि अगर मेरे को इस वाली चीज़ों को अगर ध्यान से अगर देखना है कि मेरे को ए की वैल्यू निकालना है तो आपको पता होना चाहिए कि ए जो होता है वो V one upon V two होता है when I two equal to zero. मैं ऐसा करके स्टार्ट कर रहा हूँ, बोला ए पे मैं एग्जाम सॉल्व कर रहा हूँ, एग्जाम में अगर हूँ मेरे को ए सॉल्व करना और मेरे को बहुत कॉन्फिडेंस है कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ। अब कुछ भी तो फिर कुछ भी कर सकते हो, फिर आई टू की वैल्यू जीरो हो गया, आई टू का काम खत्म, वी टू यहाँ पे आ गया, इसका मतलब वी टू ये हो गया, ये वी टू हो गया आपके पास। अब आई टू तो है नहीं आपके पास, ये वी टू है। सपोज करो इस वाले को आई वाई मान लो, तो इस पूरे सर्किट में आई वाई करंट फ्लो हो रहा है, इस पूरे सर्किट में आई वाई करंट फ्लो हो रहा है, क्योंकि ये करंट जीरो है, इसका ड्रॉप जीरो हो गया, इसका ड्रॉप जीरो वोल्ट हो गया, तो वी टू उठ के ये आ गया और करंट यहाँ पे फ्लो हो रहा है और वो आई टू करंट नहीं है। ओके, अगर मैं बोल रहा हूँ कि देखो ये वी वन है, यहाँ का इस सीरीज में एक रजिस्टर लगा, तो क्या ये वी वन हो सकता? नहीं हो सकता, तो इसको we x लिख लो। क्या ये I one current हो सकता? नहीं हो सकता, तो इसको आई एक्स लिख लो। तो वी वन नहीं हुआ, I one नहीं हुआ, वी टू एक काम कर गया और आई टू नहीं हुआ, आई टू तो ऐसे भी जीरो है तो आई वाई। चार में से तीन चीजें तो चेंज हो गई, वी वन we x नहीं है, I one I x नहीं है, अ, we to ये है वी वाई। अगर मैं इसको वी वाई लिखना चाहता हूँ तो ये वी वाई वी टू है और आई वाई जो है वो आई टू नहीं है, अलग बात है कि आई टू जीरो है।
ये तो अब बड़ा इंटरेस्टिंग होता है आपके पास कि एक नेटवर्क दिया है और वन रेशो टू दिया है, तो पता है आपके पास क्या क्या इक्वेशन होगा बताओ, V X upon V Y, और वी वाई को वी टू बोल सकते हैं, ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट आ गया कि वी वाई वी टू है, तो V X by V Y equal to one by two. देखो वन बाई टू लिखा है, क्या क्लियर है आपको कि V X by V Y, primary winding का voltage divide by secondary winding voltage का रेशियो, ये देखो N one ratio N two one by two, but V Y V two है क्योंकि आई टू जीरो है तो ड्रॉप जीरो हो गया तो वी टू वी वाई बन गया, ठीक है। करंट के फॉर्म में लिखना, और मैं आपको पता है कि मैं इसका रेशियो चेंज नहीं करता हूँ, मैं वन बाई टू को कॉपी करता हूँ, करंट अपोजिट कर लेता हूँ। इसका मतलब सेकेंडरी वाइंडिंग का करंट होगा आई वाई करंट लिखा मैं, प्राइमरी वाइंडिंग का करंट लिखा आई एक्स लिखा, ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। बट हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप ये लिखते हो करंट के फॉर्म में, तो करंट अगर two port current is the port current I Y is the port current, port current, port current, इसका मतलब है कि माइनस होगा, ये आपको क्लियर होना चाहिए। तो दो इक्वेशन आ गया, इसे सॉल्व वॉल्व नहीं होगा, दो इक्वेशन लिखने से सॉल्व नहीं होगा आपका क्वेश्चन, क्योंकि आपको V one upon V two निकालना है, मतलब ये वी वन और वो वी टू इतने दूर है, ये वी वन वो वी टू और आई टू तो जीरो कर दिए, मतलब ये वोल्टेज डिवाइड बाई वो वोल्टेज निकालना है, तो बड़ा स्ट्रगल भी हो सकता है आपको, बड़ा स्ट्रगल भी हो सकता है, क्योंकि आपको ये वोल्टेज अपन वो वोल्टेज फाइंड आउट करना है, तो आपको समझना पड़ेगा कि इस वोल्टेज से उस वोल्टेज तक कैसे करेंगे। अब देखो आपके पास अभी आपका प्रोजेक्ट हो गया है कि V one by V two find out करना और इतनी सारी इक्वेशन, दो तो लिख दिया मैं, इसको बोलते कंसेप्ट, जो ट्रांसफार्मर का इक्वेशन लिखा है इसको बोलते कंसेप्ट। अब मैं बोल रहा हूँ कि देखो मेरे को इस जगह से उस जगह तक पहुँचना है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, देखो वी एक्स है, ये वी टू है, वी एक्स की वैल्यू आपके पास वी टू बाई टू आ जाएगा तो ठीक है, तो वी टू आपके पास टू आ जाएगा, तो फिर मेरे को रिलेट करना पड़ेगा कैसे, तो मैं बोलूँगा देखो मेरे को आई वन तो लेना नहीं है आपके पास, तो अगर मैं बोलूँगा कि इसका वोल्टेज अगर ये वी वन है, मैं बोल सकता हूँ कि आई वन दो में डिवाइड हो रहा है, लेकिन आई वन को लाओ मत यार, आई वन को इसलिए मतलब आई वन की वैसे भी जरूरत नहीं है, तो आई वन से दूर रहो क्योंकि आई वन की जरूरत नहीं है। ये वी वन है, बताओ आई एक्स की वैल्यू क्या होगी, from the figure the value of I X, ये होगा V one minus V X divide by two, या आप बोल सकते हैं two I X equal to V one minus V X, ये कितना आपके पास आ गया टू आई एक्स, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि वी एक्स की वैल्यू कितना होगी, तो वी एक्स की वैल्यू ना वी टू बाई टू होगा, पता है, तो टू आई एक्स ये वी वन और वी एक्स की वैल्यू पता है कितना आपके पास वी टू बाई टू है, ठीक बात है। ये हो गया प्रॉब्लम सॉल्व। अब आई एक्स का प्रॉब्लम हो गया, प्रॉब्लम ऑफ आई एक्स, अब आई एक्स को आपको हैंडल करना पड़ेगा। तो बताओ आई एक्स को क्या लिखूं, आई एक्स की value minus two I I Y है, the value of I X equal to minus two I Y. अगर मैं ऐसा लिख भी दूं तो जो प्रॉब्लम आई एक्स की थी वो प्रॉब्लम अब आई वाई की हो जाएगी, प्रॉब्लम थोड़ी सॉल्व हुआ ना, तो आपको आई एक्स चाहिए ना तो आपको आई वाई चाहिए। अगर आप आई एक्स को रिप्लेस भी कर दिए in terms of I Y तो प्रॉब्लम दूसरी प्रॉब्लम हो जाएगी। पहले आई एक्स की प्रॉब्लम थी, अब आई वाई की, तो आई एक्स इक्वल टू जो है वो माइनस टू आई वाई है। बट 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 अगर आप ध्यान से देखो तो देखो आई वाई करंट ऐसा जा रहा है, या बोल सकते हो देखो I Y current port current है, यहाँ का वोल्टेज जो है वो वी वाई है या वी टू है, ये वी वाई या वी टू एक ही बात है। तो पोर्ट करंट मतलब two port current, two port voltage और लोड रेजिस्टेंस में क्या रिलेशनशिप होता है ये आप जानते हो। क्या रिलेशनशिप होता है कि V Y equal to minus I Y into load, ये लोड बन गया फाइव ओम, दिस वन। तो वी वाई की वैल्यू, वी वाई की वैल्यू वी टू है, V two equal to minus I Y into five. तो आई वाई की वैल्यू कितना है, तो आई वाई की value minus V two by five है, हो गया अपना काम। तो आई एक्स की value minus two I Y है, माइनस टू आई वाई और आई वाई की वैल्यू है minus V two by five. Overall positive हो गया two by five V two. पता है किसकी वैल्यू, आई एक्स की वैल्यू। इस आई एक्स की वैल्यू ये, इसको यूज करने जा रहा हूं मैं, ये two I X is equal to V one minus V two by two. I X की वैल्यू कितना है, तो आई एक्स की वैल्यू जो है वो two by five V two है, तो two by five V two किया मैं, is equal to V one minus V two by two है, दिस वन ये। तो ये four by five V two हो गया plus V two by two हो गया इक्वल टू वी वन हो गया। एलसीएम ले लेता हूँ तो टेन आ गया, फाइव आपके पास टू तो एट आ गया, plus five is equal to V one, और वी टू कॉमन है। आपको निकालना था क्या, V one by V two ना, क्या निकालना था आपके पास, V one by V two, thirteen by ten आ रहा है ये, thirteen by ten V two is equal to V one. तो V one by V two equal to कितना आया, तो V one by V two equal to आ गया thirteen by ten, one point three आ रहा है, और ये आंसर ए के बराबर होगा, ये आंसर ए के बराबर होगा। ये इसको बोलते हैं कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस आपके पास थर्टीन बाई टेन आंसर आ गया, ठीक है। देखो एक ही वैल्यू निकाल ली। तो अभी क्या है, ऐसे क्वेश्चन नहीं बनते एग्जाम में, नॉर्मल लोगों से नहीं बनते। नॉर्मल लोगों से क्यों नहीं बनते, क्योंकि इतनी सारी इक्वेशन को एक नॉर्मल स्टूडेंट इतने जल्दी सॉल्व नहीं कर पाएगा। उसको उस अभी अभी कई लोग सोच रहे होंगे कि ये तो सर सॉल्व कर रहे हैं, अगर अपन सॉल्व करते तो अपने को तो यही नहीं पता चलता कि अपने को करना क्या है। तो इसको बोलते हैं एनालिटिकल, थोड़ा एनालिटिकल माइंड। कैसे एनालिटिकल माइंड, आपको ये बाई वो निकालना है, मतलब इतने दूर के दो चीज़ को रिलेट करना है। तो जब तक आप ये और वहां तक नहीं पहुंचोगे आप निकाल ही नहीं सकते। तो मैं बोला जब मेरे को I one का कोई लेना देना नहीं, ना तो कंडीशन है ना तो डेफिनेशन है, तो मैं I one पे फोकस ही नहीं किया। नहीं तो I one equal to क्या लिखता पता है, V one by five, V one by five plus I X लिखता, लेकिन मैं इक्वेशन ही नहीं लिखा, नहीं तो अदरवाइज ये इक्वेशन सही है। I one दो में डिवाइड हो रहा है, एक वी वन बाई फाइव में प्लस आई एक्स में, बट मैं ऐसा लिख के टाइम पास नहीं करना चाहता था। ये इक्वेशन सही है, ये इक्वेशन एकदम सही है, लेकिन क्यों लिखता मैं, क्योंकि I one की नीड ही नहीं है, no need of I one. हाँ और कुछ निकालूंगा, और कुछ निकालूंगा तो मेरे को इसकी जरूरत पड़ेगी, लेकिन मेरे को तो जरूरत नहीं है, तो I one को लाने नहीं दिया, इसलिए आई एक्स लिखा। आई एक्स और आई वाई का रिलेशनशिप जानता था मैं, और आई why we to के टर्म्स में जानता था। तो ओवरऑल मैं यहाँ से यहाँ पहुंचा, यहाँ से we to पहुंचा, और we x और we to का रिलेशन ट्रांसफार्मर का रिलेशन था। तो ओवरऑल मेरे को पता था कि मेरे को करंट के इक्वेशन से वी वाई और we to के इक्वेशन से और ट्रांसफार्मर के टर्न रेशो से ये मैं आराम से V one by V two की वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ। देखो ध्यान से, अब देखो इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में क्या है, कि मेरे को अगर फाइंड आउट करना है, देखना ध्यान से, फाइंड आउट करना है बोला, तो अगर मैं बोलूँ कि देखो फिर से इस, इसको फिगर बना लो बोला, और पता आपके पास ये अगर मैं ध्यान से बोलूँ कि क्या है, ये सब नहीं लिख रहा मैं, ये सब नहीं लिख रहा मैं, नहीं लिख रहा, किसी को जीरो पुट नहीं कर रहा मैं, मतलब मैं आई टू को जीरो पुट नहीं कर रहा, ये पूरा फिगर फिर से बना दिया, पूरा फिगर कुछ जीरो पुट नहीं कर रहा हूँ। तो पता कितने एलिमेंट्स है टोटल, फाइव, हाँ फाइव एलिमेंट। कैसे, अगर मैं बोलूँ कि देखो ये फाइव ओम आपके पास एक सिंगल शंट एलिमेंट है, फाइव ओम एक सिंगल शंट एलिमेंट है, इज द वन नंबर। उसके बाद ये टू ओम एक सिंगल सीरीज एलिमेंट है, एक सिंगल सीरीज एलिमेंट है टू। फिर ये एक ट्रांसफार्मर, ये भी रेसिप्रोकल डिवाइस होता है, ट्रांसफार्मर एक रेसिप्रोकल डिवाइस होता है, ये थर्ड नंबर। फिर आपके पास एक शंट जैसे पहले था, ये फोर्थ, और ये आपके पास सीरीज वाला, तो ये फिफ्थ। चलो अगर मैं बोलूं कि देखो इन जनरल मेरे को पता है कि क्या एक ट्रांसमिशन पैरामीटर का जो रिजल्ट होता है, अगर मेरा माइंड सेटअप क्लियर है कि one plus Z two by Z one, Z two one by Z one और वन, डाउट नहीं आना चाहिए इस चीज़ में। इस वाले मेरे को पता है कि जेड वन की वैल्यू फाइव है और जेड टू की वैल्यू जीरो है, चलो ठीक है। इस वाले में मेरे को पता है कि जेड टू की वैल्यू टू है और जेड वन की वैल्यू इन्फानाइट, इस वाले में पता है। और बाकी ये वाला भी हो गया, जो फाइव ओम का आएगा वही आएगा। ट्रांसफार्मर जो आपके पास अगर वन रेशो एन अगर मैं आपके पास लिखूं, इस ट्रांसफार्मर में अगर मैं लिखूं कि देखो V one upon V two, ज़्यादा सोचते नहीं कि वी वन कौन सा, यही वाला V one upon V two equal to one by two है। और इसी को अगर मैं लिख दूं कि देखो वन बाई टू को मैं लिख देता हूं कि minus I two by I one है, तो पता है बड़े प्यार से लिख रहा हूं कि V one equal to V two by two है, ध्यान से देखना, और I one की value minus two I two है ये, तो we one की value A V two minus B I two हुआ यार। और ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आपको याद कर लेना है ट्रांसफार्मर का, C V two minus D I two solve कर लिए ना अपन। ये पता ए की वैल्यू वन बाई टू है और डी की वैल्यू टू है, तो अगर मैं बोलूँ ट्रांसफार्मर में ए की वैल्यू कितना है, तो ए की वैल्यू अगर मैं कंपेयर कर रहा हूँ तो वन बाई टू है, ठीक बात है ए की वैल्यू। और अगर मैं I one से कंपेयर कर रहा हूँ तो देखो डी की वैल्यू टू है, डी की वैल्यू टू है, तो ट्रांसमिशन पैरामीटर कितना हो गया बताओ आपके पास, one by two, zero, zero and two, इसका डिटर्मिनेंट वन होगा। अब देखो अगर मैं बोलूँ कि देखो टी वन कितना होगा, टी वन, टी वन मतलब पहले वाले नेटवर्क का transmission parameter one plus Z two by Z one, Z two की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब है कि वन आ गया, जेड टू की वैल्यू आपके पास जीरो है, one by Z one, one by five आ गया, वन बाई फाइव को जीरो पॉइंट टू बोलते हैं, वन बाई फाइव को जीरो पॉइंट टू और लास्ट नंबर वन आ गया, टी वन आ गया। टी टू की बात कर रहा हूँ कि देखो टी टू जो है वो कितना है, तो one plus Z two by Z one तो वन आ गया, जेड टू की वैल्यू टू आ गया, वन बाई जेड वन मतलब जीरो आ गया और ये वन आ गया। ये बाकी तो इसकी आप जानते थे और इसके बारे में आप जानते थे कि देखो ये ट्रांसफार्मर का है। तो ओवरऑल यहाँ देखना, ओवरऑल क्या करो आप, थोड़ी देर नोट मत करो, चलो थोड़ी देर मैं आपको नोट करने का मौका दे दूंगा बोला, अभी आप मेरे साथ बने रहो, पूरा ध्यान से देखते रहो बोला। यहाँ पे आप जो चीज़ें नोट करने वाले हो, ये आपको सिंगल शंट एलिमेंट के बारे में पता है, सिंगल सीरीज एलिमेंट के बारे में पता है। मैं पांच एलिमेंट में कन्वर्ट कर दिया, पांच एलिमेंट में कन्वर्ट कर दिया, देखो ध्यान से। तो अब मेरे को पता है कि all elements, transformer reciprocal device होता है, रजिस्टिव नेटवर्क रेसिप्रोकल डिवाइस होता है, तो सब रजिस्टिव नेटवर्क और सब ट्रांसफार्मर सब रेसिप्रोकल डिवाइस है, तो ओवरऑल ये एक रेसिप्रोकल नेटवर्क है, इसमें किसी को डाउट नहीं, ओवरऑल नेटवर्क इज रेसिप्रोकल। अब मैं बोला इसको सॉल्व करते तो ये लिखा वन बाई जेड वन मतलब one by five zero point two होता है, फिर टी टू लिखा इसके लिए, इसको थोड़ा सॉल्व किया कि V one by V two, कोई ना बोले कि सर ये वी वन नहीं है, अरे भाई सिर्फ मैं इसकी बात कर रहा हूँ, सिर्फ इसकी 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 इसकी, तो ये वी वन, ये I one, ये we to I to, क्योंकि मुझको इसका ट्रांसमिशन पैरामीटर लिखना है, तो कोई डाउट ना करे कि सर ये we one नहीं है, प्लीज प्लीज। तो मैं बोला वी वन I one, ये we to I to, क्योंकि मेरे को इसका सिर्फ ट्रांसमिशन पैरामीटर निकालना है, नथिंग एल्स। तो V one by V two equal to one by two minus I two by I one equal to one by two. Compare किया तो ए की वैल्यू टू आया, वन बाई टू आया और डी की वैल्यू टू आया, ट्रांसमिशन पैरामीटर। तो अब मैं बोल रहा हूँ देखो ये आपके पास टी वन नेटवर्क होगा, फिर ये आपके पास टी टू नेटवर्क होगा, ये आपके पास टी थ्री नेटवर्क होगा जो ट्रांसफार्मर है, ये आपके पास टी फोर नेटवर्क होगा, ये आपके पास टी फाइव नेटवर्क होगा। जो टी वन नेटवर्क है ना आपके पास टी वन, वो है वन जीरो वन पॉइंट टू और वन, ठीक है। जो सेकंड टी टू नेटवर्क है वो है वन टू जीरो वन। फिर थर्ड वाला जो ट्रांसफार्मर वाला है वो है one by two zero zero और टू, और फिर आपके पास फिर से वही आ गया क्या, फाइव, फाइव मतलब पहला वाला, मतलब वन जीरो वन पॉइंट टू और वन, लास्ट वाला वही आ गया वन टू जीरो वन। ध्यान से अगर आप देखोगे ना तो पता आपके पास एक सिंगल एलिमेंट जो होता है वो रेसिप्रोकल नेटवर्क होता है और सिमेट्रिकल नेटवर्क होता है। सिंगल एलिमेंट रेसिप्रोकल नेटवर्क होता है, सिमेट्रिकल नेटवर्क होता है। सिंगल एलिमेंट रेसिप्रोकल नेटवर्क होता है, सिमेट्रिकल नेटवर्क होता है। रेसिप्रोकल एंड सिमेट्रिकल नेटवर्क। और पता है इसलिए ए इक्वल टू डी है सब में, चारों में, और सबका डिटर्मिनेंट वन है। बट ये, ये ट्रांसफार्मर है, ये सिमेट्रिकल नहीं था क्योंकि टर्न रेशियो अलग अलग था, वन रेशियो वन नहीं था, सिर्फ ये रेसिप्रोकल नेटवर्क था और ए सिमेट्रिकल नेटवर्क था क्योंकि टर्न रेशियो वन रेशियो वन नहीं था। पांच नेटवर्क है। अगर मैं बोलूँ कि मेरे को मल्टीप्लाई करना है, first row first column one into one zero into zero one आ गया, first row second column one into two और जीरो इंटू वन तो टू आ गया, second row first column one point two into one और वन इंटू जीरो तो वन पॉइंट टू आ गया। वन पॉइंट टू था क्या आपके पास? जीरो पॉइंट टू था यार, जीरो पॉइंट टू था, सॉरी जीरो पॉइंट टू था ये, अच्छा हो गया पहले दिख गया। तो जीरो पॉइंट टू इंटू वन तो जीरो पॉइंट टू आ गया, this one. Second row second column तो two into zero point four plus one, zero point four तो वन पॉइंट फोर आ गया। मिडिल वाले में क्या है, मिडिल वाले में है वन बाई टू मतलब zero point five zero zero two. Last वाला दो नंबर को मल्टीप्लाई किया तो ये वही आ गया वन टू जीरो पॉइंट टू और वन पॉइंट फोर, this one इतना आ रहा आपके पास।
Zero point four plus one तो वन पॉइंट फोर इतना। अब अगर मैं बोलूँ कि देखो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को अगर मैं सॉल्व कर रहा हूँ, यहाँ पे आपके पास बाद में नोट कर लेना, कैमरा यहाँ पे मेरे पास। First row first column one into one by two, two into zero तो वन बाई टू आ गया यार पहला number. First row second column किए तो one into zero two into two तो फोर आ गया। फिर सेकंड रो फर्स्ट कॉलम किए तो जीरो पॉइंट टू और वन बाई टू को मल्टीप्लाई किया तो पॉइंट वन आ गया, पॉइंट वन। और फिर सेकंड रो सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई किया तो two into one point four तो टू पॉइंट एट आ गया, टू पॉइंट एट आ गया। अब लास्ट नंबर बचा है कितना, वन टू जीरो पॉइंट टू और वन पॉइंट फोर। ये आपके पास कैलकुलेशन होगा transmission parameter. First row first column तो one by two into one point five और फोर इंटू पॉइंट एट तो point five plus point eight ये पहला number. First row second column तो वन बाई टू तो वन प्लस फोर सिक्सटीन तो सिक्सटीन और फोर फाइव पॉइंट सिक्स ये सेकेंड रो तो zero point one, zero point one plus ये जीरो पॉइंट टू था आपके पास तो वन बाई फाइव हुआ, वन बाई फाइव मतलब टू पॉइंट एट तो टू पॉइंट एट आपके पास, इसका मतलब है कि वन बाई फाइव से डिवाइड कर रहा हूँ, टू बाई टेन तो वन बाई फाइव, फाइव से डिवाइड किया तो zero point five three zero, zero point five six और ये आपके पास मल्टीप्लाई किया तो जीरो पॉइंट टू हो गया प्लस टू पॉइंट एट और वन पॉइंट फोर को मल्टीप्लाई किया तो two point eight twenty eight by ten, twenty eight by ten और ये फोर्टीन बाई टेन, थोड़ा सा हो सकता है सॉल्व करना पड़ जाए। पहला नंबर आ रहा है वन पॉइंट थ्री, ये नंबर आ रहा है आपके पास जीरो पॉइंट वन जीरो है तो पता कितना आ गया जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, चेक करना जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स। ये नंबर कितना आ गया, ये नंबर आ गया six point six, six point six और ये नंबर कितना आ गया fourteen to twenty eight multiply करो, डिवाइड बाई हंड्रेड करो, जीरो पॉइंट टू करो तो ये नंबर बताओ आप, ये, ये नंबर बताओ। पूरा का पूरा ट्रांसमिशन पैरामीटर निकाल दिया। आप पूछे थे ए, ये वन पॉइंट थ्री है, बी ये है, सी है, डी इतना आएगा। डी वाला नंबर बताओ आप। तो अभी मेरे को कोई कैलकुलेट करके बस ये नंबर बता दो, twenty eight into fourteen upon hundred, तो ये सॉल्व करो, जीरो पॉइंट टू एट करो, ये नंबर कोई बताएगा मेरे को, बस मैं इसमें लिख लूंगा, फिर बाद में नोट कर लेना आप अलग से, बस मेरे को ये नंबर बताओगे। कैलकुलेटर फटाफट यूज करो, मेरे को नंबर बोलो, बोला पॉइंट में बोलो नो प्रॉब्लम। फोर पॉइंट वन टू कोई बोला, फोर पॉइंट वन टू कोई बोला, लेकिन एक ही व्यक्ति बोला है, और कोई बोला फोर पॉइंट वन टू बोल दिए, तो फोर पॉइंट वन टू लिखा। देखो अब मैं बोल रहा हूँ पूरा नेटवर्क सिर्फ रजिस्टर से बना और ट्रांसफार्मर से बना, तो क्या इसका डिटर्मिनेंट वन आना चाहिए कि नहीं? इसका डिटर्मिनेंट वन आना चाहिए। देखो डिटर्मिनेंट वन आ रहा होगा, चेक करो, इसका डिटर्मिनेंट वन आना चाहिए, इसका डिटर्मिनेंट वन आना चाहिए। बोला क्यों? क्योंकि पूरा नेटवर्क रेसिप्रोकल नेटवर्क है, तो इसका डिटर्मिनेंट चेक करो वन आ रहा है कि नहीं। फोर, फोर पॉइंट वन, यार इसको सॉल्व करो यार, जीरो पॉइंट टू के साथ इसको फोर पॉइंट वन टू लिखे आप लोग, ठीक है। मैक्सिमम लोग फोर पॉइंट वन टू लिखे, कुछ लोग गलत लिखे थे, तो four point one two is four point one two, कुछ लोग फोर पॉइंट टू बोल रहे हैं, फोर पॉइंट वन टू कम से कम बहुत सारे लोग, मतलब पच्चीस तीस तो फोर पॉइंट वन टू दिख गए मेरे को, तो फोर पॉइंट वन टू लिख लिया मैं, कम से कम पच्चीस तीस लोग लिख दिए फोर पॉइंट वन टू। कुछ लोग कुछ भी कुछ लिख रहे हैं तो मैं उसको काउंट नहीं करूंगा। और डिटर्मिनेंट वन आ रहा है कि नहीं, डिटर्मिनेंट वन आ रहा है कि नहीं, क्योंकि आना चाहिए, इसको बोलते हैं कंसेप्ट की डिटर्मिनेंट शुड बी वन।
यस, परफेक्टली वन आ रहा है बोला। यस, कई लोग बोल दिए कि वन आ रहा है करके। तो हमको क्लियर रहना चाहिए कि देखो मैं एक एक पार्ट में डिवाइड कर दिया, ऐसा कोई नहीं करेगा, ऐसा कोई नहीं करेगा, बट एक भी मिस्टेक होगी तो आपको पता नहीं चलेगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कुछ मिस्टेक किए तो फिर ना आपको पता चलेगा ना किसी को पता चलेगा कि क्या मिस्टेक हुई। तो कॉन्फिडेंस वाला पार्ट है कि मैं बड़ा कॉन्फिडेंट में रह, कॉन्फिडेंस में, अ, मेरा रहता है कि ठीक है जो भी होने वाला है सब स-, सही होने वाला है, क्योंकि मैं मान लिया कि सब आसान चीज़ है। समझ लो ना। सेल्फ बिलीव क्या होता है? सेल्फ बिलीव ये होता है कि मैं इसको बड़ी चीज़ मानता ही नहीं हूँ। अगर मैं इसको बड़ी चीज़ मानूँगा ना तो डर डर के सॉल्व करूँगा, देखते रहूँगा डर डर के कि सॉल्व होगा कि नहीं, कुछ गड़बड़ तो ना हो जाए। जैसे टीचर डरते हैं बहुत बार। मैं मान लिया हूँ कि ये सब आसान है, और जब मैं आसान मान लिया हूँ तो फिर इसमें बात कुछ बची नहीं, इसमें बात कुछ बची नहीं बोला, सिंपल हो गया एकदम। और मैं मान लिया हूँ कि इंटरेस्टिंग है, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का मौका मिल रहा है, क्यों जाने देंगे मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का मौका। ठीक है चलो मैजिक करता हूँ, कुछ लोग बोल रहे हैं मैजिक करो, चलो मैजिक कर रहा हूँ मैं। अब पहले आपको ये मानना पड़ेगा कि सब आसान सी चीज़ है, अब इन सबसे डरना नहीं है अपने को। अगर अपन डरेंगे तो ये फिर बड़ी कंसेप्चुअल होती है और टेक्निकल चीज़ें फिर डराती है, फिर लोगों को लगता है कि यार बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको मानना पड़ेगा कि सब आसान है, ठीक है। जैसे महेश्वरी सर बोलते हैं ना, संदीप महेश्वरी सर, सब आसान है। <laughs> बड़ा अच्छा लगता है मेरे को उनका स्टाइल। तो, अ, महेश्वरी सर, अ, का मेरे को स्टाइल बड़ा पसंद है, कॉन्फिडेंस लेवल बड़ा पसंद है, और, अ, उनका आई का जो कांटेक्ट, जो, जो कनेक्शन करते, कम्युनिकेट करते, सुपर। मैं तो मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, लेकिन, अ, he is one of the best speaker, ऐसा मेरे को लगता है, जो स्टाइल है बोलने की। तो वो बोलते हैं सब आसान है, वैसे मैं बोल रहा हूँ कि सब आसान है। अब आपके पास क्या है, देखो ध्यान से, क्या मस्त मैजिक बताने वाला हूँ। बोला मेरे को निकालना था एक ही वैल्यू, मेरे को निकालना था एक ही वैल्यू, और एक ही वैल्यू था आपके पास V one by V two when I two equal to zero, ठीक है। अब आई टू की वैल्यू जीरो भाई, अब आई टू की वैल्यू जीरो अगर हो गया आपके पास तो आई टू गया, सीधे फाइव ओम बचा, तो ये we to यहाँ पे आ गया, ये we to यहाँ पे आ गया। मान लो कि ये we to यहाँ पे, ठीक है, अच्छी बात है। ये लोड के समान बिहेव कर रहा है, ये आर एल ए फाइव ओम मान लेते हैं, ये टू ओम का ड्रॉप तो जीरो वोल्ट हो गया, ये फिगर बना लेंगे अपन। मेरे को पता है कि यहाँ से अगर मैं खड़ा हूँ इस ट्रांसफार्मर के सामने से, तो ट्रांसफार्मर के सामने से ट्रांसफार्मर का इनपुट इंपिडेंस होता है N square into R L, जिसको रिफ्लेक्टेड इंपिडेंस बोलते हैं। एन की वैल्यू वन बाई टू है यार, एन की वैल्यू टू नहीं, one by two, one by two का square into R L, R L is five, पता फाइव बाई फोर ओम हो गया input impedance of transformer, circuit नहीं, इनपुट इंपिडेंस ऑफ ट्रांसफार्मर। अभी इस केस में when I two equal to zero, मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे वोल्टेज, यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पे एक we x voltage है तो पता ये तो we to है, तो पता V X by V two की वैल्यू कितना होगा, तो V X by V two की वैल्यू we one नहीं यार, we one तो ये है, ये we x है, V X by V two की वैल्यू कितना है वन बाई टू। पता है we x की वैल्यू कितना है, we x की वैल्यू we two by two है।
मतलब इस जगह का जो वोल्टेज है वो V two by two है, क्योंकि ये we to यहाँ है, वन रेशियो टू है। इस सर्किट को ध्यान से देखो, इस सर्किट को देखो ध्यान से, ये फाइव, ये फाइव, ये कितना टू। ये देखो मैं इनपुट रेजिस्टेंस से रिप्लेस कर दिया यार, ट्रांसफार्मर के इनपुट रेजिस्टेंस से रिप्लेस कर दिया, पता कितने से, फाइव बाई फोर ओम से। बट इंटरेस्टिंग बात क्या है, यहाँ का वोल्टेज we x है, इस जगह का वोल्टेज we x है, ये we x है यार, ये we x. इस we x को क्या लिख सकते हैं अपन, V two by two, V two by two, ये we x था, we x या जो भी मानना है यार, जो भी मानना है, we x या वी ए, जो भी मानना है, तो we x था, इसकी वैल्यू we two by two थी, सेकेंडरी वाइंडिंग का वोल्टेज इतना है। ये कितना ओम है यार, ये टू ओम। यहाँ का वोल्टेज कितना है, we one, ये we one ना, ये we one, ये I one, but parallel में तो वोल्टेज सेम होता था, ये we one यहाँ पे, यहाँ पे जो करंट जाएगा, जो भी करंट है, आई एक्स करंट है, तो सीरीज में, सीरीज में करंट सेम होता है। इसमें डिवाइडर रूल लगा रहा हूँ, पता इस रेजिस्टेंस की वैल्यू फाइव बाई फोर है, इसका voltage V two by two है। बताओ V two by two equal to क्या होगा, डिवाइडर रूल, ये we one है, V one into five by four upon two plus five by four, four four cancel out, eight plus five thirteen, तो five V one by thirteen आ रहा है। LCM cancel out, four cancel out, eight plus five thirteen, ये we two by two है, तो we two by two यहां देखना, V two by two equal to five V one by thirteen है। बताओ V one by V two कितना होगा, तो V one by V two thirteen by ten है यार, इसी को वन पॉइंट थ्री बोलते हैं, ये ए की वैल्यू है, ए की वैल्यू है। क्या किया मैं, थोड़ा ज़्यादा क्रिएटिविटी लगा दिया, क्या ज़्यादा क्रिएटिविटी लगा दिया, मैं बोला कि आई टू की वैल्यू जीरो है तो ड्रॉप जीरो हुआ, तो ये फिगर बन गया, तो लोड में से भी इतना ही दिख रहा था ये आउटपुट साइड में, तो ये आर एल माना, आर एल को फाइव ओम माना, गया ना वो तो गया, ये we to है, ये input impedance of transformer N square into R L होता है, बता चुका हूं, एन की वैल्यू जो भी है one by two is not two, one by two. अगर थ्री बाई फाइव होता तो मैं एन की वैल्यू थ्री बाई फाइव लिखता, टेन रेसो वन होता तो टेन लिखता, वन रेसो हंड्रेड होता तो वन बाई हंड्रेड लिखता, ये divide by this, that means the small N, तो कोई डाउट नहीं करेगा स्मॉल एन में। ये डिवाइड बाई ये, अगर टू रेसो वन होता तो टू डिवाइड बाई वन टू होता है यार, टू, अभी वन रेसो टू है तो वन बाई टू था, तो ये फाइव बाई फोर आ गया। बट इसका वोल्टेज क्या होगा, कोई भी वोल्टेज, कोई भी ना we one ना we to, we to तो इधर है, we one ये है, ये वोल्टेज क्या होगा, तो ट्रांसफार्मर का इनपुट वोल्टेज है, जो मानना हो मान लो। फिर मैं बोला जो मानना हो मान लो, तो ये ट्रांसफार्मर का टर्न रेशियो इस वोल्टेज और इस वोल्टेज को रिलेट करता है, बट किस्मत से वोल्टेज we to है, क्योंकि आई टू जीरो तो ड्रॉप जीरो तो we to यहाँ तक आ गया था, तो अगर we to ये है तो भाई ट्रांसफार्मर के टर्न रेशियो से we to यहाँ आ सकता है in terms of one ratio two. ये सॉल्व किया तो we two by two है यहाँ का वोल्टेज, ये V two by two arrange किया और ट्रांसफार्मर के इनपुट रेजिस्टेंस से रिप्लेस किया, ये था टू ओम और फाइव ओम की कोई जरूरत नहीं थी, ये डिवाइडर रूल क्योंकि करंट सेम है, जब करंट सेम होता तो डिवाइडर रूल आप यूज कर सकते हो, मैजिक। ठीक है, तो अब अपने को इतनी सारी चीज पता चलते जा रही है, तो मैं से ना अपना ये क्वेश्चन नहीं सीखना है, मैं से आपको, अ, स्टेप नहीं सीखना है, मैं से आपको जो सीखना है वो टेक्निकल चीजों को लेके नजरिया।
कि आपके फंडामेंटल कंसेप्ट इतने क्लियर होना चाहिए कि सॉल्व करते समय डर नाम की चीज नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कभी आ जाएगा कभी नहीं आएगा, नहीं आने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो आपका नजरिया जो होना चाहिए वो बड़ा गुड होना चाहिए कि हाँ यार ये सब चीज़ें पॉसिबल है। तो आप छोटी-छोटी चीज़ों को सीखते जाओ। पता है कभी-कभी क्या होता है, अगर मैं किसी को बोल दूं कि डिवाइडर रूल लगेगा तो उसको लगेगा सर इस 5 ओम का क्या होगा, तो फिर तो खत्म हो गया। अगर किसी को इस 5 ओम में इंटरेस्ट हो और वो इस 5 ओम का कोई यूज नहीं है, मैं बोल रहा हूँ अभी डिवाइडर रूल में नो यूज, और अगर उसके लिए ये 5 ओम इंपॉर्टेंट हो तो फिर अपना इतना बड़ा बड़ा कंसेप्ट क्या काम आएगा। तो मेरे लिए बड़ा कंसेप्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट अगर मेरे से कोई पूछे तो एक, एक नॉर्मल से स्टूडेंट को बोलूंगा कि भाई, भाई या बहन जो भी, <laughs> तो मैं बोलूंगा कि देखो ये 5 ओम जो है, इस 5 ओम का कुछ नहीं हो रहा है। तो एक नॉर्मल स्टूडेंट सोचता है सर क्यों नहीं हो रहा है करके, अब कैसे करें, यहाँ जो करंट फ्लो होगा सेम फ्लो होगा, तो डिवाइडर रूल इन्हीं दो एलिमेंट में लगेगा। यहाँ का वोल्टेज वी वन है तो इसका कोई यूज नहीं था, रखा है क्योंकि इसका वोल्टेज 5 है, क्योंकि ए निकाल रहे थे और I one का यूज नहीं हुआ इसलिए 5 ओम नहीं हुआ। इसका मतलब नहीं कि 5 ओम का यूज नहीं, ए निकालने के लिए यूज नहीं है भाई, क्योंकि वी वन आगे आ गया, बी निकालोगे काम आ जाएगा, सी निकालोगे काम आ जाएगा, अभी ए में यूज नहीं हुआ। ओके, तो बेसिक बेसिक चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है।